हेलो बच्चों, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? चलिए जल्दी से फटाफट ज्वाइन कर लीजिए, शुरू करते हैं दो से तीन मिनट में। जल्दी सब लोग आ जाइए। अगर मेरी ऑडियो वीडियो सब क्लियर है, आपको डिजिटल बोर्ड दिखाई दे रहा है तो बिल्कुल ओके करिए और जल्दी से शुरू करते हैं। हाँ, सभी को good evening, good evening. Roshan Chauhan, ultra regent, Raj Sharma, class notes लेके बैठना है, रफ कॉपी लेकर बैठनी है, क्वेश्चन साथ साथ लगाने हैं, कॉन्सेप्ट सीखना है, ठीक है। सर्वेश कुमार, शैली मोदी, रोशन राज, साहिल यादव, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नौ बज के पाँच मिनट में बिल्कुल हम शुरू करेंगे। पहला टॉपिक आप स्लाइड पे देख सकते हैं, मैग्नेटिक फोर्स। ऐसा टॉपिक है, अगर आप पिछले दस साल के बारह साल का ट्रैक रिकॉर्ड देखें बच्चों, तो फोर्स पर तो क्वेश्चन आया ही आया है। फोर्स पर, चार्ज पार्टिकल पे फोर्स, कंडक्टर पर फोर्स, लूप पर फोर्स, टॉर्क, ये ऐसा सेक्शन है फोर्स एंड टॉर्क का जिस पर क्वेश्चन लगातार पूछा जाता है। तो आज हम लोग यही डिस्कस करेंगे। रुपेश आनंद, राहुल दास, मनीषा कुमारी, राहुल गुर्जर, स्वप्निल, सभी को गुड इवनिंग। खूब अच्छे से पढ़ाई करें, खुश रहकर। लास्ट हमारे पास ये पूरा अप्रैल है, पूरा कमर कसने का, जी जान लगाने का, है ना, अच्छे से आपको तैयारी करनी है। चलिए प्रिंस कुमार, बिल्कुल डिजिटल बोर्ड पे क्लास ले रहे हैं, बिल्कुल सही बात। राघव, स्वप्निल, आदित्य कुमार, चलो शुरू करें पढ़ाई। नौ बज के दो मिनट हो गए हैं। रफ कॉपी साथ में रखिए, पेन पेपर साथ में रखिए, टेबल कुर्सी पर बैठ के ही पढ़ाई करनी है, कॉन्सेप्ट सीखने हैं, साथ साथ मेरे क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। अदनान, चलो तरुण, अदनान, मिस्टर रोशन, के एस, कृतिका, सभी को, सभी को गुड इवनिंग। चलिए साहब, चलिए शुरू करें पढ़ाई, ठीक है, बहुत बढ़िया अदनान, अच्छी बात है। स्ट्रक्चर अदनान, चलो अब चैट बॉक्स पर बिल्कुल ध्यान हटाइए, हम बीच बीच में दस दस मिनट में देखते रहेंगे, किसी तरह की आवाज़ की या कोई दिक्कत आएगी तो आप मुझे बताइएगा, ठीक है। इसके नोट्स बिल्कुल Telegram Channel पर शेयर कर लिए जाएंगे, Kota Pulse पर भी और Telegram Channel है उस पर शेयर कर लिए जाएंगे पीडीएफ नोट्स क्लास के बाद, तो आप चिंता नहीं करें। बिल्कुल बिल्कुल, चलिए साहब चलिए, ठीक है, काफ़ी बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है, नौ बज के तीन मिनट हो चुके हैं, पढ़ाई शुरू करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले टॉपिक की बात करते हैं, मैग्नेटिक फोर्स। तो हम सभी जानते हैं जब कोई चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है तो हम सभी को याद है फोर्स कितना होता है, बताइए, क्यू वी क्रॉस बी।
ये वेक्टर फॉर्म में है, याद रखिए एफ बराबर क्यू वी क्रॉस बी सभी को पता है। अब इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि क्रॉस प्रोडक्ट हो रहा है, याद करिए क्रॉस प्रोडक्ट से जो आंसर आता है, जल्दी से मैं आपको क्रॉस प्रोडक्ट बताता हूं। आर बराबर है ए क्रॉस बी, तो ए क्रॉस बी करने से आपको क्या मिल रहा है, आर। तो जो आर है ना वो ए के भी परपेंडिकुलर होता है और जो रिजल्टेंट है वो बी वेक्टर के भी परपेंडिकुलर होता है। इनफैक्ट जो आर वेक्टर होता है वो ए और बी प्लेन के ही परपेंडिकुलर है, जिस प्लेन में ए और बी लाई कर रहे हैं। ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा फोर्स जो होगा वो हमेशा हमेशा वेलोसिटी के भी परपेंडिकुलर होगा, वो फोर्स हमेशा मैग्नेटिक फील्ड के भी परपेंडिकुलर होगा। यहां से काफी सारे आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे, तो ये बात ध्यान रखिएगा। फोर्स वी वेलोसिटी वेक्टर के भी और मैग्नेटिक फील्ड के भी हमेशा क्या होगा, परपेंडिकुलर। अगर आप ध्यान से देखिए फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है, दूसरे शब्दों में कहें फोर्स डिस्प्लेसमेंट के भी परपेंडिकुलर हो गया। तो अगर ऐसा होता है तो याद करिए वर्क डन कितना हो जाएगा, वर्क डन हो जाएगा जीरो। वर्क डन का फॉर्मूला याद करिए एफ डॉट एस, अगर परपेंडिकुलर है तो थीटा 90, कॉस 90, तो वर्क डन कितना हो गया, जीरो। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, मैग्नेटिक फोर्स के द्वारा किया गया वर्क डन हमेशा जीरो होगा। मैग्नेटिक फोर्स के द्वारा किया गया वर्क डन हमेशा जीरो होगा। याद करिए वर्क एनर्जी थ्योरम, डब्ल्यू बराबर क्या होता है, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी। अगर वर्क डन जीरो है तो बताइए change in kinetic energy zero है, इसका मतलब है काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है। काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है मतलब पार्टिकल की जो स्पीड हो वो क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। तो ये सारी बातें काम की हैं, इसको नोट डाउन कर लीजिए। Work done by magnetic field zero होगा। कभी कभार ये भी पूछा गया है power supplied by magnetic force बताइए, तो पावर होता है work upon time, power supplied by magnetic force भी कितना होगा, जीरो होगा। वर्क डन भी जीरो है, वर्क डन जीरो हो गया। काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है। क्या ये सारी बातें ओके है? अब हम यहां तीन केस पढ़ेंगे जो हमने आपको नोट्स में पढ़ा रखे हैं। केस वन, जब पार्टिकल 90 डिग्री पे जाता है, अगर चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के कैसे एंटर करे, परपेंडिकुलर। इस पर बच्चों सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं, जल्दी से मुझे कमेंट पे बताइएगा, अगर 90 डिग्री पर जाता है तो उसका पाथ कैसा होता है। अगर चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड पे 90 डिग्री पर एंटर करे, सबसे ज्यादा क्वेश्चन इस पे पूछे जाते हैं। अगर 90 डिग्री पर एंटर करता है तो बताइए पाथ कैसा होगा।
कोटा मस्ती कह रहे हैं कितने समय तक चलेगा? बिल्कुल लगभग साढ़े ग्यारह बारह बजे तक पढ़ाई करेंगे। पाथ बताइए जल्दी से, अगर चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के 90 डिग्री पर एंट्री करता है तो? शुभम जोशी, बहुत बढ़िया। सर्कुलर सर्कुलर सर्कुलर, बहुत शानदार। सबसे ज्यादा इसी पर क्वेश्चन आते हैं, मोस्ट प्रोबेबल प्रोफाइल है, आप मान के चलिए। अगर 90 डिग्री पर एंट्री है, याद करिए, अगर चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के कैसे एंटर करे? परपेंडिकुलर। हमेशा याद रखिएगा, पाथ कैसा होगा? सर्कुलर। पाथ कैसा होगा? सर्कुलर। सर्कुलर पाथ होते ही इसके रेडियस के फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। सबसे पॉपुलर आर बराबर M V by Q V, लिख लीजिए हाथ से साथ साथ, P by Q B, P की जगह root two M E by Q B, energy की जगह पोटेंशियल के रूप में लिखना है two M Q V upon Q B. सबसे ज्यादा पॉपुलर प्रोफाइल है, मान के चलिए इस पर आने की संभावना सबसे ज्यादा है। एक बार हाथ से सभी लोग लिख लें, ये सब रेडियस के फॉर्मूले हैं, पूरा समझिए। पार्टिकल कैसा एंटर कर रहा है? पार्टिकल एंटर कर रहा है 90 डिग्री पर। अगर चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड के 90 डिग्री पर एंटर करेगा तो उसका पाथ सर्कुलर होगा। उस सर्कुलर पाथ की जो रेडियस है, ये उसके अलग-अलग फॉर्मेट हैं, ये डिपेंड करेगा क्वेश्चन में क्या दे रखा है। ये सारी बातें हम क्लास में कर चुके हैं, तो थोड़ा सा फास्ट इसको आगे हमें लेके चलना है। जल्दी से बताइए टाइम पीरियड, टाइम पीरियड बताइए बच्चों, two pi M upon Q B, time period two pi M upon Q B, frequency पूछेगा वन अपॉन टी। सारे फॉर्मूले याद होने चाहिए। क्या ये बात क्लियर है? अब इंपॉर्टेंट है इसमें फोर्स की डायरेक्शन को भी समझिए, जो होता है राइट हैंड पाम रूल, उसको भी समझिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको बताता हूं किस तरह से राइट हैंड पाम रूल को आपको अप्लाई करना है। एक बार जल्दी से लिखिए राइट हैंड पाम रूल में कौन क्या क्या बताता है। राइट हैंड पाम रूल बताइए, फिंगर्स, फिंगर्स, फिंगर्स क्या बताएंगी? मैग्नेटिक फील्ड, बहुत बढ़िया। थंब बताइए, थंब, थंब बताता है direction of flow of positive charge, direction of flow of positive charge. लिख के करें, लिखते जाएंगे तभी याद होगा। और perpendicular to the palm and outward, ये क्या बताएगा? फोर्स। जिस डायरेक्शन में पाम फेस करेगा वो क्या बताएगा? फोर्स। जल्दी से बताइएगा, मैं एक चार्ज पार्टिकल को लेके आ रहा हूं, ये चार्ज पार्टिकल आ रहा है साहब प्लस क्यू, और ये इस तरह से एंटर कर रहा है। बताइए कहां कहां घूमेगा ये? खुद देखिए, मैग्नेटिक फील्ड कहां है, चार्ज पार्टिकल का फ्लो कहां है, चेक करिए आराम से।
Magnetic field, magnetic field, magnetic field अंदर की तरफ है, रूल लगाइए। मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ, फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज आगे की तरफ, मैग्नेटिक फील्ड अंदर, फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज आगे, फोर्स कहां लगेगा? ऊपर। बहुत बढ़िया, फोर्स ऊपर लगेगा। आप देख सकते हैं फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है। अब बताइए, जैसे ही फोर्स आपने लगाया, मान के चलिए इसी डायरेक्शन में आपका क्या लाई करेगा? सेंटर। याद करिए यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन, स्पीड तो कांस्टेंट है, फोर्स हमेशा कहां लगेगा? Towards the centre, speed constant है। तो जैसे ही आपके फोर्स की डायरेक्शन आ गई तो उसी लाइन पर सेंटर कहीं लाई करेगा, उसी लाइन पर सेंटर कहीं लाई करेगा। बोलिए हाँ है क्या? बस अब इसको सेंटर मानते हुए आप इसको इस तरह से घुमा दीजिए। बोलिए क्या ये बात क्लियर है क्या? देख लीजिए, राइट हैंड पाम रूल की बार बार जरूरत पड़ेगी, क्वेश्चंस आने वाले हैं। हमने सात आठ मिनट में ये सारे कॉन्सेप्ट को समझा। फोर्स क्या होता है, नब्बे डिग्री पर एंट्री होती है तब पाथ सर्कुलर होता है, स्पीड कांस्टेंट रहेगी, काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट रहेगी, work done by magnetic force zero होगा। सभी बातों को रिकॉल कर लीजिए। नब्बे डिग्री पर अगर एंट्री होती है तो उस समय जो फॉर्मूले रखते हैं वो रेडियस के वो आपको याद होने चाहिए। एक एक टर्म समझिए। पी क्या बताता है? मोमेंटम। ई क्या बताता है? काइनेटिक एनर्जी। वी क्या बताता है? Applied potential difference. जल्दी से चैट पे बताते जाइए, सब ओके है क्या? सब क्लियर है तो ओके करिए, चैट पे बता दीजिए। ऑडियो वीडियो कॉन्सेप्ट सब क्लियर हैं तो चलते चलिए, साथ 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 चलते चलें, फॉर्मूले लिखते चलें, क्वेश्चंस करते चलेंगे। चैट पर मुझे बता दीजिए। बोलिए, बढ़े आगे। इंसाफ सर आ गए हैं, सभी लोग इंसाफ सर को नमस्कार कर दें। नमस्कार इंसाफ सर। बिल्कुल, इकोलॉजी किंग बादशाह इंसाफ सर को नमस्कार, नमस्कार। चलिए साहब, चलिए बढ़ते हैं। सभी बच्चे इंसाफ सर को गुड इवनिंग कर दीजिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सर्कुलर क्यों हुआ राज शर्मा? फोर्स वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है। फोर्स अगर इनिशियल वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है तो पाथ सर्कुलर है, ये कारण है। क्लियर है? चलिए साहब, चलिए, बहुत बढ़िया राज शर्मा, आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब क्वेश्चंस की शुरुआत कर रहे हैं। ये सारे कॉन्सेप्ट ठीक हैं, ओके हैं, बढ़े आगे। ठीक है, फॉर्मूले याद करिएगा, विदाउट फॉर्मूले काम नहीं चलेगा। मोस्ट प्रोबेबल टॉपिक है, मोस्ट प्रोबेबल टॉपिक है मैग्नेटिक फोर्स का। मान के चलिए इस पर क्वेश्चन आना ही है, तो इस पर हर प्रोफाइल का सवाल करिएगा। ठीक है, चलो साहब पहला क्वेश्चन लेकर आए हैं 2022 का, जेईई मेन का 2022 का। आराम से पढ़िए, खुद करिए। Proton, deuteron, alpha particle, same kinetic energy, पहला पंच। राइट एंगल 90 डिग्री पर एंट्री, दूसरा पंच। 90 डिग्री पर एंट्री, पाथ सर्कुलर होगा, सर्कुलर होते ही सारे वो फॉर्मूले लगेंगे। कौन सा फॉर्मूला लगेगा ये बात भी समझिए। काइनेटिक एनर्जी की चर्चा हो रही है, काइनेटिक एनर्जी की चर्चा हो रही है, जल्दी से फटाफट सॉल्व करें। काइनेटिक एनर्जी की चर्चा हो रही है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, आंसर देना शुरू करिए फटाफट फटाफट। प्रोटॉन, ड्यूट्रॉन, अल्फा पार्टिकल आ रहे हैं, 90 डिग्री पर एंटर कर रहे हैं, पाथ सर्कुलर होगा और ऐसा कहा गया है कि काइनेटिक एनर्जी सेम है। Option number two, option number four, third, four, चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर फोर, टू, थ्री, ठीक है। चलिए अच्छे से करते हैं, बहुत बढ़िया तरीके से सीखिए। सबसे पहले ये सोचना है फॉर्मूला कौन सा लगेगा। देखिए सॉल्यूशन देखने के बाद तो इजी लगता है, मुझे क्वेश्चन पढ़कर ये क्लिक करना जरूरी है बच्चों कि मुझे लगाना क्या है। सबसे पहले मैंने देखा मैग्नेटिक फील्ड का क्वेश्चन है, फिर मैंने देखा कि चार्ज पार्टिकल 90 डिग्री पर एंटर कर रहा है, 90 डिग्री पर एंटर करते मुझे ये क्लिक कर गया कि पाथ कैसा होगा, सर्कुलर। फिर उसने ये बोला है कि सेम काइनेटिक एनर्जी है, तो आपको ऐसा फॉर्मूला लगाना है, ऐसा फॉर्मूला लगाना है जिसमें काइनेटिक एनर्जी आ रही हो। बताइए आर बराबर under root two M E upon Q B. बोलिए क्या ये बात क्लियर है? चलिए क्या क्या सेम दे रखा है, सेम काइनेटिक एनर्जी काट दीजिए, टू भी कटेगा, मैग्नेटिक फील्ड भी कटेगी, तो रेडियस की डिपेंडेंसी बताओ, रूट एम अपॉन क्यू, पहली बात रूट एम अपॉन क्यू। फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करना है। प्रोटॉन ड्यूट्रॉन अल्फा की बात हो रही है तो याद करिए ड्यूट्रॉन का मास, ड्यूट्रॉन का मास क्या होता है, प्रोटॉन से डबल, चार्ज, चार्ज वही होता है, इसके बिना काम नहीं चलेगा। अल्फा का, अल्फा का मास बताइए, अल्फा का मास प्रोटॉन की तुलना में चार गुना और अल्फा पे चार्ज ट्वाइस। धीरे धीरे स्पीड, दो तीन क्वेश्चन करते ही आपका मोमेंटम बनेगा, चीजें तेज तेज चलेंगी। तो बताइए रेडियस किस किस का पूछा है, proton, deuteron, alpha, root MP upon QP, MD का mass double twice of MP upon QP, अल्फा, अल्फा का मास है 4 टाइम्स ऑफ एमपी, चार्ज है डबल, बोलिए क्लियर है? तो एमपी एमपी एमपी, क्यूपी क्यूपी और क्यूपी कट गया, तो ये हो गया one is to root two, four का square root two, two by two one, तो one is to root two is to one, one is to root two is to one, option number 4, option number 4। Clear है? सब क्लियर है तो चैट पे बताइए। ओके है क्या? कैलकुलेशन सही है क्या? कैलकुलेशन ठीक है? अल्टर लीजेंड कह रहे हैं 1, बेटा पूरा सॉल्व तो कर दिया, हाँ क्लियर है। Root M upon Q, okay okay type कर दीजिए फटाफट, बढ़ते चलें आगे। चलिए डन डन डन, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ठीक है साहब। अगले सवाल पर आइए, अगले सवाल पर आइए। अगला question, question number 2, question number 2। आज मैग्नेटिक फोर्स की सारी बातें समझनी है, सारे कॉन्सेप्ट करने हैं, हर तरह का क्वेश्चन हमें करना है। A proton alpha particle accelerated through same potential. बच्चों इसको पकड़ो, सेम पोटेंशियल। दूसरा शब्द पकड़ो, वेलोसिटी परपेंडिकुलर। दो शब्द पकड़ में आने चाहिए। परपेंडिकुलर एंट्री करेगा, पाथ कैसा होगा? सर्कुलर। अब उसमें कौन सा फॉर्मूला लगेगा? पोटेंशियल डिफरेंस की बात हो रही है, खत्म। आर बराबर अंडर रूट, थोड़ा सा फास्ट सॉल्व करेंगे अब, अपॉन क्यू वी। बोलिए क्लियर है? 2 कटेगा, सेम पोटेंशियल डिफरेंस है, मैग्नेटिक फील्ड, तो इसकी प्रोपोर्शनल आ गई root M Q upon Q, ऊपर रूट क्यू है, नीचे रूट क्यू है, तो एम बाय क्यू हो जाएगी। देख लीजिए। अब बताइए कौन कौन है? प्रोटॉन और अल्फा है, R proton R alpha, proton MP alpha QP, proton MP QP, alpha की बात हो रही है, अल्फा का मास, अल्फा का मास 4 गुना, चार्ज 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 दुगना। बोलिए क्लियर है? ऑप्शन नंबर बताइए, ऑप्शन नंबर बताइए। Proton alpha, proton alpha, option के आंसर बताइए, आंसर आएगा। हाँ, one is to root two, one is to root two, तो ये हो जाएगा रूट एम पी से रूट एम पी कट गया, रूट क्यू पे से रूट, ये 1, 4 का स्क्वायर रूट 2, ये रूट 2, आंसर आएगा one is to root two. Check करते जाइए, चेक करते जाइए, one is to root two. Clear है क्या? बोलिए।
ओके करिए, धमाधम ओके करिए। पीके यादव, एकेजे, प्रिंस कुमार, अभिषेक, खटाखट। थोड़ा सा स्पीड तेज करते जाएंगे भाई, दौड़ना है, भागना है, बिल्कुल थकना नहीं है साढ़े ग्यारह तक, थकना नहीं है साढ़े ग्यारह बारह बजे तक, ठीक है। इसी जोश के साथ बने रहना है, बिल्कुल बिल्कुल। अगला question, question number third, question number third भी बहुत बढ़िया है, ध्यान से देखिएगा, खुद करिए। Question number third, question number third खुद करिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, एक चार्ज पार्टिकल को डबल स्पीड से थ्रो कर दिया गया, डबल स्पीड से। पहले अगर v से फेंका था तो अब टू we से फेंक दिया, तो बताइए उसकी रेडियस में क्या चेंज आएगा, उसके टाइम पीरियड में क्या चेंज आएगा। बहुत जबरदस्त बात है, टाइम पीरियड में रेडियस तो चलिए कोई समस्या नहीं है, आर बराबर होता है M V upon Q V, तो आर वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल है बच्चों। अगर वेलोसिटी दुगनी होगी, वेलोसिटी दुगनी होगी तो रेडियस भी दुगना होगा, वेलोसिटी दुगना तो रेडियस भी दुगना। बोलिए, वेलोसिटी डबल, रेडियस भी डबल। पर मजे की बात, टाइम पीरियड का क्या होगा भाई? अरे टाइम पीरियड का क्या होगा बोलो? टाइम पीरियड स्पीड पर डिपेंड नहीं करता। दो बार ये बात पूछी गई है। No change in time period, no change in time period. बहुत बढ़िया, काफी बच्चों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, शानदार, जबरदस्त। टाइम पीरियड वेलोसिटी पर डिपेंड ही नहीं करता, टाइम पीरियड में कोई चेंज नहीं आएगा बच्चा लोग, टाइम पीरियड में कोई चेंज नहीं आएगा। बिल्कुल बिल्कुल। हरिओम शुक्ला जनाब, टाइम पीरियड में कोई चेंज नहीं आएगा। अमन सोनी, प्रिंस कुमार, भूमि, काजल, बहुत बढ़िया। टाइम पीरियड स्पीड पर डिपेंड नहीं करता, लिख लो, लिख लो, time period speed of projection पर डिपेंड नहीं करता। चलिए साहब, चौथा सवाल, फिर से नए क्वेश्चन लेकर आए हैं सारे के सारे 2022 जेईई मेन का। कोशिश हमने करी है लेटेस्ट क्वेश्चन 2022-2023 के किए जाएं, ताकि आपका चैप्टर भी तैयार हो जाए, कॉन्सेप्ट भी आप सीख लें और आपका कॉन्फिडेंस बढ़े, कॉन्फिडेंस बढ़े। NEET के पीवाईक्यू तो आपने मोस्टली कर ही रखे हैं, क्लास नोट्स में, मॉड्यूल डिस्कशन में, वो तो हम कर ही चुके हैं, काफी बार उनके हम प्रैक्टिस कर चुके हैं। तो हम यहाँ कुछ नए क्वेश्चंस करना चाहते हैं ताकि कॉन्फिडेंस लेवल हमारा बढ़े, नए क्वेश्चन की लैंग्वेज देखकर हम परेशान ना हो। क्लियर है? चलिए साहब, चलिए अगला क्वेश्चन फटाफट करेंगे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बढ़िया है, दमदार है, पहले अच्छे से लिखो और समझो। हैविंग सेम काइनेटिक एनर्जी, मैं आपको कह रहा हूं ना, आपको दो शब्द पकड़ने हैं। 90 डिग्री पर एंट्री होनी चाहिए, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर आते ही पाथ कैसा, सर्कुलर, पहली बात। और फिर सर्कुलर में कौन सा फॉर्मूला लगाया आशीष सर? अरे उसने बोला है ना भाई काइनेटिक एनर्जी कांस्टेंट है, तो फॉर्मूला लगाओ ना, आर बराबर under root two M E upon Q B, R बराबर under root two M E upon Q B. Attempt करो धमाधम। अनुराग, अनुराग, काजल, कुशवाहा, ऑप्शन नंबर 2, बहुत बढ़िया, शानदार शानदार, काफी बच्चे दमदार आंसर दे रहे हैं। Tanu, very good very good. चलिए अब क्या क्या दे रखा है, जो बच्चे लैंग्वेज नहीं समझ पा रहे उनको लैंग्वेज धीरे धीरे पढ़ो, सब लोग कर सकते हो। Ratio of radii of circular path, radius का रेशियो दे रखा है बच्चे, लिख के कर, लिख के कर। मास का रेशियो दे रखा है, मास का रेशियो दे रखा है नाइन इज टू फोर, और आपसे पूछा है रेशियो ऑफ चार्ज बताओ। घबराने का नहीं है, जेई के क्वेश्चन देख के घबराने का नहीं है, सारे ही जेई के क्वेश्चन करेंगे, जेईई मेन के 2022 के, 2023 के पुराने, कुछ कुछ बीच में NEET के, एआईपीएमटी के अच्छे सवाल, कॉन्सेप्ट, इस तरह का पूरा रिवीजन प्लान करेंगे। अब बताइए, अब आपको क्या क्या चाहिए? काइनेटिक एनर्जी से मैं ई को काट दीजिए, 2 को काट दीजिए, मैग्नेटिक फील्ड को काट दीजिए, मुझे चाहिए चार्ज का रेशियो, तो क्यू को वहां भेज दीजिए। तो यहां क्या आ जाएगा, रूट एम बटे आर, क्यू वहां गया, आर इधर आ गया। बोलो क्लियर है? कितने लोग हैं? दो लोग हैं, तो Q one by Q two directly proportional है बेटे, बेटे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यहां वन टू आएगा बेटा, यहां भी वन टू आएगा। क्यू आर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, कह दो, कह दो, क्यू आर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यहां वन टू आएगा जनाब, यहां टू वन आएगा, यहां टू वन आएगा जनाब। तो M one by M two, radius का रेशियो सिक्स टू फाइव है, पर R two by R one चाहिए, तो उल्टा कर दूं, पांच बटे छह, और मास का नाइन इज टू फोर है, तो स्क्वायर रूट ले लूं नाइन बाय फोर, तो ये हो गया तीन बटे दो और ये हो गया पांच बटे छह, तीन दूना छह, पांच बटे चार आ रहा है भाई। पांच बटे चार से संतुष्ट हैं क्या? बताइए चैट बॉक्स पे, जेईई मेन 2022 संतुष्ट हैं क्या पांच बटे चार पर? सबका आएगा आंसर। पीडीएफ शेयर करूंगा, ब्लैंक भी शेयर करूंगा, सारे क्वेश्चंस कल एक बार और कर लीजिएगा, बिल्कुल शानदार कॉन्फिडेंस। कल मैग्नेटिक फील्ड का सेशन नंबर 2 होगा, उसमें आज जो बच जाएगा अर्थ मैग्नेटिक फील्ड, magnetism, डाईपैराफेरो, इसकी प्रॉपर्टीज ये कल पढ़ेंगे।
क्लियर है? क्लियर है? कह दो, कह दो ऑप्शन नंबर टू, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, शानदार श्रुति कुमारी। आइए साहब, क्वेश्चन की क्वेश्चन भरमार है। जेईई मेन 2022, थोड़ा सा वो एक्सेलेरेशन ब्रेक हो रहा है पर बहुत अच्छा सवाल है, मैं यहां लिख देता हूं alpha I minus four J, ये एक्सेलेरेशन है और ये मैग्नेटिक फील्ड दे रखी है। शानदार नया सवाल, बढ़िया क्वेश्चन है, सोचिएगा, बढ़िया इसके फंडामेंटल हैं। हाँ, जो सही करेगा उसको एक फाइव स्टार है, कल ऑफलाइन में वो फाइव स्टार आके ले सकता है। बिल्कुल बिल्कुल करिए, लॉजिक पढ़िए, क्वेश्चन पढ़िए। एक पार्टिकल मूव कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड में, उसका एक्सेलेरेशन भी दे रखा है। अब ये पहली स्लाइड से सॉल्व होगा, पहली स्लाइड से पढ़िए। चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Option number two, option number two, काफी बच्चों ने आंसर दिया है, बहुत अच्छी बात है। देखिए सही गलत तो सब अभी पता चल जाएगा, पर अटेम्प्ट करना और उसको सॉल्व करना, आगे बढ़ना, वो बहुत जरूरी है। सही गलत तो हम प्रैक्टिस से सीख जाएंगे। काफी बच्चे ऑप्शन नंबर टू दे रहे हैं, काफी बच्चे ऑप्शन नंबर टू दे रहे हैं। आइए कॉन्सेप्ट समझते हैं क्या है। अब अगर आप पहला स्लाइड का कॉन्सेप्ट देखेंगे जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था, एफ होता है क्यू वी क्रॉस बी। मैंने आपको क्या सिखाया था? क्रॉस प्रोडक्ट करने से जो रिजल्ट मिलता है वो रिजल्ट दोनों वेक्टर के परपेंडिकुलर होता है। अगर मुझे एक रोटेशनल मोशन का सवाल आ रहा है, साथ दीजिएगा, टॉ बराबर होता है आर क्रॉस एफ, टॉ बराबर होता है आर क्रॉस एफ। तो ध्यान से देखिए, जो टॉ होता है वो आर वेक्टर के भी परपेंडिकुलर है और जो टॉ है वो एफ के भी परपेंडिकुलर है। इस बात को समझिए, पूरा सेंटेंस बोल लीजिए। क्रॉस प्रोडक्ट करने के बाद जो रिजल्टेंट आएगा वो रिजल्टेंट वेक्टर उन दोनों वेक्टर्स के परपेंडिकुलर होता है, उस प्लेन के ही परपेंडिकुलर होता है जिस प्लेन में ए और बी लाई कर रहे हैं। इसका मतलब है एफ परपेंडिकुलर होगा मैग्नेटिक फील्ड के, एफ बराबर होता है एम ए। इसका मतलब एक्सेलरेशन मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है। और दुनिया में अगर दो वेक्टर परपेंडिकुलर हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट, अरे बच्चे उनका डॉट प्रोडक्ट हमेशा क्या होगा? जीरो। यही सवाल यहां पूछा गया था, कहा गया था आर डॉट टॉ बताइए, आंसर जीरो आएगा। एआईपीएमटी में आया हुआ है, बहुत बढ़िया सवाल है।
दोनों प्रॉपर्टी लग गई, क्रॉस की भी और डॉट की भी। अगर ये बात क्लियर है तो चैट बॉक्स में बताइए ओके। अगर ये बात क्लियर है तो चैट बॉक्स में बताइए कि हाँ सर ये बात समझ में आ गई। क्रॉस प्रोडक्ट करने से हमें एफ वेक्टर मिला और F vector, F vector, F vector, F vector जो है वो हमेशा वी और मैग्नेटिक फील्ड दोनों के परपेंडिकुलर होगा। बताइए क्लियर है क्या? बहुत बढ़िया, बस कितना शानदार सवाल है। आप देखो, आप कितना बढ़िया सवाल है। अब ए और बी के परपेंडिकुलर करना है आपको, तो ए डॉट बी बराबर जीरो, तो alpha I minus four J dot with two I plus three J बराबर जीरो। आई को आई से कर दीजिए, यहां ये अल्फा, यहां ये two, alpha into two, J को जे के कर दीजिए, यहां है माइनस फोर, यहां है तीन, तो टू अल्फा माइनस बारह बराबर जीरो, टू अल्फा बराबर बारह, अल्फा की वैल्यू छह। बताइए, शानदार सवाल, अच्छा कॉन्सेप्ट है जो आपको आना चाहिए और इस तरह का क्वेश्चन करना चाहिए। जेई में 2022 में आया हुआ है, लेटेस्ट सवाल है। बढ़े आगे, बढ़े आगे, चलिए साहब बहुत बढ़िया। लाइए साहब, असर्शन रीजन के क्वेश्चन पे भी आ गए हैं। NEET का पैटर्न लास्ट ईयर से, उससे पहले से, पिछले दो साल से स्टेटमेंट के क्वेश्चन आने लग गए हैं, तो हमें स्टेटमेंट के क्वेश्चन भी करने हैं, कॉलम मैच के भी सवाल करने हैं, बिल्कुल लेटेस्ट प्रोफाइल के हिसाब से तैयारी करनी है। असर्शन रीजन का सवाल आपके सामने है, आराम से पढ़िए, सोचिए, एक मिनट आपके पास, पढ़िए, आराम से पढ़िए, बिल्कुल चैट पर ध्यान मत दीजिए, जबरदस्ती चैटिंग मत करिए, पढ़ने पे ध्यान लगाना है, हमें खूब सारे क्वेश्चंस करने हैं और बढ़िया कॉन्सेप्ट आज की क्लास के बाद सीख के जाने हैं कि सर मेरा फोर्स तैयार है, बिल साइन थीटा तैयार है, पैरेलल कंडक्टर के बीच में फोर्स पर यूनिट लेंथ तैयार है। वन, माही, अनुराग, रवि, अभी ए, नाजिया, राज शर्मा, जय कुमार, अविनाश, बहुत शानदार, समझ में आया? ये वो पहली स्लाइड है, पहली स्लाइड वाला कॉन्सेप्ट है और दमदार कॉन्सेप्ट है। देखिए, in uniform magnetic field speed and energy remains the same, बिल्कुल सही बात है। असर्शन रीजन के सवाल करने का अच्छा तरीका होता है, पहले आप असर्शन पढ़ लीजिए, अगर आपको असर्शन सही लग रहा है तो उसका एक्सप्लेनेशन खुद सोचिए, रीजन मत पढ़िए, पहले खुद सोच लीजिए। वो क्या कह रहा है, स्पीड कांस्टेंट होती है मैग्नेटिक फील्ड में। हाँ यार, मैग्नेटिक फील्ड में तो स्पीड कांस्टेंट होती है, अभी आशीष सर ने बताया है स्पीड तो कांस्टेंट होती है, बात तो सही है। अच्छा स्पीड क्यों कांस्टेंट होती है लाला? अरे स्पीड कांस्टेंट इसलिए होती है क्योंकि वर्क डन जीरो होता है। अरे वर्क डन क्यों जीरो होता है? क्योंकि फोर्स वेलोसिटी वेक्टर के परपेंडिकुलर था, फोर्स डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर था। बन गई बात। तो स्टेटमेंट वन सही, बहुत सही। रीजन, मूविंग चार्ज पे जो फोर्स लगता है वो वेलोसिटी वेक्टर के परपेंडिकुलर होता है। हाँ बिल्कुल, एफ वेक्टर परपेंडिकुलर है वी के। देखिए फिर से यही बात आ गई, फिर से यही बात आ गई, एफ किसके परपेंडिकुलर है? वी के। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो कितना अच्छा सवाल है, और असर्शन रीजन का सवाल भी है, और लेटेस्ट जेई 2022 का क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। स्टेटमेंट वन भी सही है, टू भी सही है, और रीजन करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। बताइए कौन सा आंसर जाएगा? Both A and R true and R is the correct explanation. Option number one, option number one. वापस समझाना है क्या? अगर ओके है तो बता दीजिए, ओके ओके है तो ओके बता दीजिए। हाँ वेलोसिटी तो वेक्टर क्वांटिटी है ना बेटा, जीएस वेलोसिटी तो वेक्टर है ना, स्पीड कांस्टेंट रहती है, स्पीड कांस्टेंट है, उसने स्पीड की बात करी है ना। वेलोसिटी तो पांच से चक्कर लगा रहा है मान लो, तो यहां लिखूंगा मैं पांच जे, यहां लिखूंगा माइनस पांच आई, यहां लिखूंगा माइनस पांच जे और यहां लिखूंगा प्लस पांच आई। तो वी वेक्टर थोड़ा ना कांस्टेंट रहेगा, स्पीड कांस्टेंट रहेगी बेटे, स्पीड कांस्टेंट रहेगी। बहुत शानदार, ओके ओके, बहुत बढ़िया। चलिए साहब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन एआईपीएमटी का, एआईपीएमटी NEET का। वो कह रहे हैं बच्चों NEET aspirants हो, परीक्षा NEET की कर रहे हो, सारे क्वेश्चन जेईई मेन के करोगे क्या बे? एआईपीएमटी का क्वेश्चन। चलिए बढ़िया सवाल है, अच्छे से सोचिएगा, लॉजिकल क्वेश्चन है, इसमें दो फंडे लगेंगे। करंट फ्लो हो रही है उसके कारण मैग्नेटिक फील्ड। सर मेरा कमेंट आ रहा है, राहुल खरे सबके कमेंट आ रहे हैं, आप चिंता नहीं करें, समय नहीं मिल पाता इसलिए ज्यादा चैट बॉक्स नहीं पढ़ पा रहे हैं। कमेंट आ रहे हैं, क्वेश्चंस पे ध्यान दीजिए, स्पैमिंग ना करिए, मस्त खुश होकर पढ़ाई करिए। अमर कुमार कह रहे हैं AG Sir आपके कारण मेरा फिजिक्स सही हो गया है। थैंक यू अमर कुमार, इसी तरह से मेहनत करते रहिए, शुभकामनाएं परीक्षा के लिए। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए बहुत शानदार। ऑप्शन नंबर वन कह रहे हैं काफी बच्चे, ऑप्शन नंबर वन कह रहे हैं। चलो चेक करते हैं, पहले आप लॉजिक समझिए, उसने क्या पूछा है पहले वो देखिए, एकदम से सॉल्यूशन की तरफ मत भागिए। क्वेश्चन पढ़िए, पांच से दस सेकंड में उसको एनालाइज करिए। क्या कह रहा है, क्या कह रहा है, चार्ज पार्टिकल पे फोर्स बताना है। अरे सर चार्ज पार्टिकल पे फोर्स बताना है आशीष सर, तो F बराबर होता है Q V cross B, या मुझे राइट हैंड पाम रूल लगाना पड़ेगा। बिल्कुल सही बात है, राइट हैंड पाम रूल लगाना पड़ेगा। अब उसके लिए पहले मुझे मैग्नेटिक फील्ड तो चाहिए। क्वेश्चन में तो कहीं मैग्नेटिक फील्ड है ही नहीं लाला, मैग्नेटिक फील्ड तो दे ही नहीं रखी। तो क्या करेंगे, जो वायर में करंट फ्लो हो रही है वो वायर में फ्लो होने वाली करंट अपने सराउंडिंग रीजन में मैग्नेटिक फील्ड पैदा करेगी। बायो सावर्ट लॉ लगाओ, डायरेक्शन याद करो। हम आपको सबसे पहले बायो सावर्ट लॉ में डायरेक्शन सिखाते हैं। करंट कैरिंग वायर का सीधा हाथ लीजिए, सीधा हाथ, करंट कहाँ है, ऊपर, करंट ऊपर। इस तरह से वायर को होल्ड करिए, नहीं तो क्लास में हम नॉक नॉक रूल बताते हैं, बच्चों को पता हो। करंट ऊपर, यहां नॉक नॉक कर सकते हैं, तो यहां आएगा क्रॉस, यहां आएगा डॉट। जिसको नॉक नॉक नहीं पता वो नॉर्मल। वायर को होल्ड करिए, इस तरह से आपने होल्ड किया, यहां से फिंगर अंदर जा रही है, यहां से फिंगर बाहर आ रही है, इस प्लेन में मैग्नेटिक फील्ड क्रॉस होगी। बोलिए स्टेप नंबर वन, वायर के कारण पहले मैग्नेटिक फील्ड निकालनी पड़ेगी बेटे, इसलिए क्वेश्चन शानदार है। अब बताइए चार्ज पार्टिकल पॉजिटिव है क्या? बिल्कुल पॉजिटिव है, बहुत बढ़िया, ये पॉजिटिव चार्ज। बताइए फील्ड अंदर, फील्ड अंदर, पार्टिकल का फ्लो, पॉजिटिव चार्ज का फ्लो आगे की तरफ, फील्ड अंदर, फ्लो आगे की तरफ, direction of flow of positive charge, direction of velocity vector of positive charge. ये देखिए फोर्स कहां, ऊपर, जहां पाम फेस करेगा फोर्स ऊपर, फोर्स ऊपर मतलब अलोंग ओवाई, अलोंग ओवाई। ये तो तरीका है राइट हैंड पाम रूल से। अब बाई चांस आप राइट हैंड पाम रूल आपको याद नहीं आ रहा, आप थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हो, परीक्षा का प्रेशर है, दबाव है, ठीक है कोई बात नहीं, जो वेक्टर फॉर्म है ना बेटे उससे भी काम हो जाएगा, उससे भी काम हो जाएगा। कैसे हो जाएगा देखो, F बराबर Q V cross B, F बराबर Q V cross B, इससे भी काम चल जाएगा, ये भी सीख लीजिए। Q, Q बताइए, पॉजिटिव प्लस लगाया, वेलोसिटी, वेलोसिटी कहां है, आगे की तरफ, वेलोसिटी आगे की तरफ, आगे आई होता है, ऊपर जे होता है, बाहर के होता है, अंदर माइनस के होता है। याद करिए, बोलिए क्लियर है? क्लियर है?
Anyone from Hindi medium? अरे हिंदी हो इंग्लिश हो सब चलेगा, फिजिक्स सबके लिए एक जैसा रहता है भाई। टिंकू बैरवा। चलिए कॉन्सेप्ट बिल्कुल बढ़िया होते जाएंगे। अब बताइए वेलोसिटी कहाँ है? आगे की तरफ। आगे क्या है? आई कैप। मैग्नेटिक फील्ड बेटे अंदर है, बेटे मैग्नेटिक फील्ड अंदर है, अंदर बोले तो माइनस के, माइनस बाहर ले ले, अंदर बचा आई क्रॉस के। आई क्रॉस के बताओ, आई जे के, आई क्रॉस के, उल्टा चलोगे, आई क्रॉस के माइनस जे प्लस जे हो गया, प्लस जे मतलब ऊपर, ऊपर मतलब ओ वाई। अच्छा सवाल है भाई, अच्छा सवाल है। थम्स अप करो, सब कुछ ओके है तो थम्स अप करो। क्लियर है? अल्ट्रा लीजेंड क्लियर है क्या? सब बताओ। चलिए चलिए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शानदार। ओके है तो चैट पे ओके कर दीजिए, आगे बढ़ूं, वापस समझाना तो नहीं है, क्लियर है? दो तरीके से समझा दिया, बिल्कुल, हाँ सही सही सही। चलिए बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, ओके। आइए साहब 2008 का क्वेश्चन AIPMT का, ये भी बहुत बढ़िया सवाल है। पर आप देखो एक ही कॉन्सेप्ट को हमने पकड़ लिया है, क्योंकि हमें पता है ना F बराबर Q V cross B, F बराबर बिल साइन थीटा, ये सबसे प्रोबेबल है, सबसे प्रोबेबल, सबसे ज्यादा क्वेश्चन इसी पर आते हैं। सही है, शानदार शानदार शानदार, बस क्लियर। अगर चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में एंटर कर रहा है, work done by magnetic field हमेशा जीरो होता है, work done by magnetic field हमेशा जीरो होता है, वर्क डन हमेशा जीरो होता है, उसकी काइनेटिक एनर्जी हमेशा कांस्टेंट रहती है। तो अगर काइनेटिक एनर्जी टी है तो बाद में भी टी रहेगी। काइनेटिक एनर्जी, अभी हमने असर्शन रीजन का क्वेश्चन भी किया था, वही सवाल है, kinetic energy constant, option number one. चलिए साहब, तो लगभग ये आठ नौ क्वेश्चन की हमने प्रैक्टिस करी। आइए एक नई बात सीखते हैं कि अगर चार्ज पार्टिकल जब मैग्नेटिक फील्ड में 90 डिग्री पर एंट्री तो कर रहा है, पर उसको पर्याप्त मैग्नेटिक फील्ड नहीं मिल रही, तो उसका पाथ सेमी सर्कुलर ना होकर एक सेक्टर होगा, और आपसे पूछा जाता है बताइए उसका डिफ्लेक्शन कितना होगा। ये एक अच्छी और लॉजिकल बात है जिसे आपको समझना चाहिए, है ना। इसको अच्छे तरीके से समझते हैं, ध्यान दीजिएगा, चैट बॉक्स को छोड़ दीजिए, चैट बॉक्स को छोड़ दीजिए और इसको समझिए, ये बात बढ़िया है।
जो रीजन है मैग्नेटिक फील्ड का वो पर्याप्त नहीं है। क्या मतलब है ये भी मैं आपको अभी समझाता हूं। ये डी है, ठीक है, ये पार्टिकल आपका मैं हरे पेन से बना देता हूं, ये प्लस क्यू चार्ज है और ये वी वेलोसिटी से एंटर कर रहा है, ठीक है, है 90 डिग्री पर। 90 डिग्री पर क्यों है बताइए? मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ है और वेलोसिटी एक्स एक्सिस में है, तो वेलोसिटी मैग्नेटिक फील्ड के 90 पर है, तो पाथ तो सर्कुलर ही होगा, ये बात तो तय है। ठीक है साहब, तो सबसे पहले आपको क्या पता लगाना है, सेंटर कहां होगा। आइए सबसे पहले सेंटर पता लगाएं। राइट हैंड पाम रूल बताइए, फील्ड अंदर की तरफ, फील्ड अंदर की तरफ, फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज आगे, फोर्स ऊपर, फोर्स ऊपर, इसका मतलब सेंटर कहीं इसी लाइन पर लाई करेगा। क्या सेंटर लोकेट करना आ रहा है क्या? क्या सेंटर लोकेट करना आ रहा है? अगर आ रहा है तो टाइप करिए आने का ए, टाइप करिए आने का ए। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो हमेशा सबसे पहले फोर्स निकालिए, फिर फिर ये देखिए फोर्स की जो डायरेक्शन होगी उसी लाइन पर क्या लाई करेगा, आपका सेंटर लाई करेगा। बस अब इस सेंटर को मानते हुए आप इसका पाथ घुमा दीजिए, इसको सेंटर मानते हुए पाथ घुमा दीजिए। ये देखिए, ये आपने घुमाया। वो पूरा घूमना चाहता था, वो पूरा घूमना चाहता था, परंतु यहां आते आते इसको देखा कि मैग्नेटिक फील्ड ही खत्म हो गई। वो चाहता था तो घूमना, पूरा का पूरा इस सेंटर के अबाउट और सेमी सर्कल घूमना चाहता था, परंतु यहां आते आते मैग्नेटिक फील्ड ही खत्म हो गई। मैग्नेटिक फील्ड खत्म हो गई तो वो टेंजेंशियली बाहर निकल जाएगा, टेंजेंशियली बाहर निकल जाएगा। मजे की बात है, वी स्पीड से एंटर हुआ था तो बच्चे वी स्पीड से ही बाहर निकलेगा। अब ये तो हम आठ से दस बार बोल चुके हैं, स्पीड तो कांस्टेंट रहेगी ना, स्पीड तो कांस्टेंट रहेगी ना। अगर 10 मीटर पर सेकंड से एंटर करेगा तो 10 मीटर पर सेकंड से निकलेगा। पर आपसे पूछा गया है कि डिफ्लेक्शन कितना हुआ, वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो देखिए कैसे निकाला जाता है। अगर मैग्नेटिक फील्ड नहीं होती तो वो सीधा जा रहा था, परंतु अब वो अपनी हॉरिजॉन्टल लाइन से इतना डिफ्लेक्ट हो गया। ये है एंगल ऑफ डिफ्लेक्शन। ये पूछा जाता है डेल्टा। डेल्टा बोलिए या डायग्राम में थीटा दे रखा है, जो भी आप बोल सकते हैं। अब आप बताइए, ये सेंटर है, ये इसका आर्क है, ये आर्क हो गया। अब बताइए सेंटर से आर्क के किसी भी पॉइंट को मिलाने वाली लाइन, ये आपने जोड़ दिया। ये दूरी बताइए रेडियस होगी, रेडियस और ये टेंजेंशियली बाहर निकल रहा है, ये बताइए कितना होगा, 90 डिग्री।
देखिए कौन सी चीज ऊपर से निकल गई बताइए, कौन सी चीज ऊपर से निकल गई? सबसे पहला फोर्स की डायरेक्शन बनाई, फोर्स की डायरेक्शन आपने बनाई, उस फोर्स की डायरेक्शन वाली लाइन पर ही सेंटर लाई करेगा, ये बात भी क्लियर है। उस सेंटर के अबाउट आपने पार्टिकल को घुमाना शुरू किया, पर भैया वो घूमना तो पूरा चाहता था पर घूम नहीं पाया ना, मैग्नेटिक फील्ड ही कम रीजन पे थी। अगर मैग्नेटिक फील्ड आप पर्याप्त रीजन में देते तो मस्त चक्कर लगाता, सेमी सर्कल बाहर निकल जाता, पर मैग्नेटिक फील्ड ही कम रीजन में थी, मैग्नेटिक फील्ड कम रीजन में थी तो पूरा चक्कर ही नहीं लगा पाया। बोलिए ये बात क्लियर है क्या? बिल्कुल बिल्कुल, इसी की एग्जैक्ट पीडीएफ शेयर होगी, बिल्कुल आप चिंता नहीं करें, बिल्कुल आप चिंता नहीं करें। बढ़े आगे, बढ़े आगे। चलिए अब देखिए कौन सी बात समझ में नहीं आई। ये नब्बे समझ में आ गया क्या? ये नब्बे समझ में आ गया। ये रेडियस, ये टेंजेंशियली निकला, टेंजेंशियली नब्बे डिग्री पर, ये नब्बे, ये डेल्टा, ये नब्बे माइनस डेल्टा, ये नब्बे, तो ये कितना हो गया डेल्टा, ये दूरी डी। तो ये वाला ट्रायंगल मैं बाहर बना रहा हूं, देख लीजिए, ये वाली दूरी आर, ठीक है, ये दूरी डी, ये वाला एंगल डेल्टा। क्लियर है? मुझे डेल्टा पूछा है, क्या लगा लूं? साइन थीटा लगा लें, साइन थीटा लगा लें, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular बता दीजिए डी, हाइपोटेनियस आर, और आर के वही पुराने फॉर्मूले आप निकाल सकते हैं। ये एक बार क्वेश्चन एम्स में आया हुआ है और NEET में उसी तरह पर बेस्ड क्वेश्चन आया हुआ है, तो आप चाहें तो इसको रिजल्ट की तरह याद कर सकते हैं। मैंने आपको पूरा एक्सप्लेन कर दिया कि जो डेविएशन एंगल है, जो डेविएशन एंगल है वो होगा sine inverse D by R. कह दो, कह दो, क्या बात क्लियर है? क्लियर? बढ़े आगे, बढ़े आगे। हाँ, रेडियस, रेडियस के वही पुराने फॉर्मूले आप लगा सकते हैं, बड़ा लिख लीजिए, वही पुराने M V by Q V, momentum दे रखा हो तो P by Q V, energy दे रखी हो तो under root two M E by Q B, potential दे रखा हो तो root two M Q V by Q B, ये आप लगा सकते हैं। तो आपको डिफ्लेक्शन याद आना चाहिए, sine inverse D by R. Clear है? डन है क्या? अल्तमश आनंद, आरती, आदित्य, अनंत, हरिओम, ऋषि, क्लियर? बढ़ूं आगे। तो अच्छा कॉन्सेप्ट था, आपको आना चाहिए। ठीक है, तो बात चल रही थी F बराबर क्यू वी क्रॉस बी की। तो मैंने आपको कहा सबसे पहले आपको याद होना चाहिए जब भी कोई चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है तो बच्चों फोर्स का फॉर्मूला बोलो Q V cross B, Q V B sine theta. बिल्कुल याद होने चाहिए कि अगर वेक्टर फॉर्म में कोई पूछे क्यू वी क्रॉस बी, एफ बराबर Q V B sine theta. Theta किसके बीच का एंगल है? थीटा किसके बीच का एंगल है बताइए? Theta is angle between, theta is angle between velocity vector and magnetic field vector. ये बात हमने पढ़ ली। फिर हमारे तीन केस हमारे सिलेबस में है जो हम आपको नोट्स में पढ़ाते हैं। पहला, अगर 90 डिग्री पर एंटर करे, सबसे पॉपुलर केस है, लगभग 45 मिनट, हमने 9 बजे क्लास शुरू करी थी, 9:45 हो गए, हमने 45 मिनट उसी पर बात करी, सबसे ज्यादा क्वेश्चन उसी पर पूछे जाते हैं। फिर अगर पैरेलल मूव करे तो पैरेलल में तो कोई समस्या ही नहीं है बेटे, ये मैग्नेटिक फील्ड है और चार्ज पार्टिकल इसके पैरेलल ही मूव कर रहा है। खुद बताइए, अगर पैरेलल मूव करता है तो फोर्स कितना हो जाएगा? थीटा जीरो डिग्री है, फोर्स कैसा हो जाएगा? जीरो। फोर्स जीरो हो जाएगा तो उसका पाथ कैसा हो जाएगा? स्ट्रेट लाइन। उसका पाथ कैसा हो जाएगा? स्ट्रेट लाइन। बिल्कुल सही बात है। और सोचिए अगर वो किसी एंगल पर एंट्री करे, किसी एंगल पर एंट्री करे, मान लो ये आपका मैग्नेटिक फील्ड है, ये आपका मैग्नेटिक फील्ड है और पार्टिकल ने एंटर किया किसी एंगल पर, ये किसी एंगल पर एंट्री किया, तो सभी को याद है पाथ कैसा होता है? बता दीजिए, सभी को याद है पाथ कैसा होता है? अगर किसी एंगल पे एंट्री करता है, हेलिकल, बहुत शानदार, हेलिकल, हेलिकल, और दोनों फॉर्मूले आपके क्लास नोट्स में लिखे हुए हैं। एक तो पूछा जाता है रेडियस ऑफ हेलिक्स और एक पूछा जाता है पिच ऑफ हेलिक्स। पिच का मतलब होता है एक टाइम, एक रिवॉल्यूशन में वो कितना आगे गया, एक रिवॉल्यूशन में वो कितना आगे गया। बोलिए क्लियर है? मैं आपको लॉजिक बता देता हूं। V cos थीटा और v sin थीटा, जो v sin थीटा है वो तो इसको सर्कुलर पाथ पे ले जाएगा और v cos थीटा इसको कहां ले जाएगा? आगे। तो सर्कुलर भी होगा, आगे भी जाएगा, सर्कुलर भी होगा, आगे भी जाएगा, तो पाथ कॉम्बिनेशन हो जाएगा, जिसे कहा जाता है हेलिकल पाथ, जिसे क्या कहा जाता है? हेलिकल पाथ। बोलो क्लियर है? तो रेडियस का फॉर्मूला हमें रटा हुआ है M V by Q V, पर वी नहीं लेंगे, v sin थीटा, ये कहलाता है radius of helix, helical path. और पिच भी निकाल सकते हैं, पिच एक तरह की दूरी है, पिच एक तरह की दूरी है, और दूरी क्या हो जाएगी? Speed into time. स्पीड कौन सा लेंगे? आगे ले जाने के लिए जिम्मेदार कौन है? V cos theta into time. एक पूरे चक्कर का टाइम आपको पता ही है, two pi upon Q B. तो इसमें तीन तरह की बातें बनती हैं, वो आपको पता होनी चाहिए। पहला, अगर particle at any angle enter करे, Other than, other than 0 degree, other than 90 degree, other than 180। पूछो ये क्यों लिख रहा हूं, 0 और 180 पे तो फोर्स 0 ही होगा, 90 डिग्री पर आप ऑलरेडी सर्कुलर पढ़ चुके हो, तो इन तीन एंगल को छोड़कर अगर करेगा तो उसका पाथ कैसा होगा, सर्कुलर या हेलिकल, हेलिकल, 90 डिग्री पे सर्कुलर। ठीक है, तो एक छोटा सवाल बन सकता है पाथ का, एक रेडियस ऑफ हेलिक्स का, एक पिच ऑफ हेलिक्स का। बढ़े आगे, चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, चलिए शानदार, शानदार। चलिए तो ये सब बात हो गई magnetic force on a charge particle. ये पहला आर्टिकल आज का अपना पूरा हो गया, लगभग हमने इस पे 9 से 10 क्वेश्चन किए। अब हम आर्टिकल नंबर 2 पर आ रहे हैं बच्चों, magnetic force on a current carrying wire. ठीक है, तो पहले मैं आपको इसका कॉन्सेप्ट बता देता हूं। एक करंट कैरिंग वायर है जो मैग्नेटिक फील्ड में रखा गया है, तो इस पे जो फोर्स लगता है वो हम सभी को याद है, F बराबर I L cross B। अगर इसको मैं ओपन करूंगा तो आएगा B I L sine theta. याद करिए Q B B sine theta force on a charge particle था, ये करंट कैरिंग वायर की बात हो रही है बेटे, तो ये होगा बिल साइन थीटा, दोनों में अंतर है, पहली बात। ठीक है, दूसरी बात, अब इसकी डायरेक्शन की बात करें, डायरेक्शन के लिए सबसे शानदार है पाम रूल, एक बार लिखिए, आप भी लिखिए। फिंगर्स क्या बताएंगी, मैग्नेटिक फील्ड, थंब। अब यहां वहां हम बोलते थे फ्लो ऑफ पॉजिटिव चार्ज, जिस डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज फ्लो करता है उसी डायरेक्शन में तो करंट फ्लो करती है, तो थंब अब हम बोलने लग जाएंगे डायरेक्शन ऑफ करंट, थंब को क्या बोलेंगे, डायरेक्शन ऑफ करंट। और perpendicular to the palm and outwards, perpendicular to the palm and outwards क्या बताएगी, फोर्स। जल्दी से बताइए फोर्स की डायरेक्शन कहां होगी, करके बताइए। फील्ड अंदर, फील्ड अंदर, करंट ऊपर, फील्ड अंदर, करंट ऊपर, फील्ड अंदर, करंट ऊपर। जहां पाम फेस करेगा, पाम इधर फेस कर रहा है, फोर्स यहां लगेगा। बोलिए क्या ये बात क्लियर है? क्योंकि अगले 7-8 सवाल इसी पर आएंगे बच्चों। बोलिए क्लियर है? आपस में चैट ना करें, पढ़ाई पर ध्यान दें, स्पैमिंग ना करें, बिल्कुल सीधा सीधा पढ़ाई से बात करें, ज्यादा ध्यान चैट पर ना दें, कॉन्सेप्ट समझें, क्वेश्चंस करें। बोलिए क्या ये बात क्लियर है? अब इसी में एक शानदार बात और है, वो भी सुन लो। अगर आर्बिटरी शेप का वायर हो, अगर आर्बिटरी शेप का वायर हो, आर्बिटरी का मतलब हिंदी में अरे टेढ़ा मेढ़ा कैसा भी, और इसमें करंट फ्लो कर रही हो, तो अगर यहाँ एल वेक्टर आ रहा है, एक बार पेन का कलर चेंज करें, एल वेक्टर आ रहा है, एल वेक्टर, इसका मतलब इसका जो यूज है वो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर की तरह काम करेगा, इनिशियल और फाइनल पॉइंट को जोड़ने वाली सीधी सरल रेखा। अब बताइए ये ए ये बी, तो इसको आप रिप्लेस कर दोगे इस वायर से। करंट कहां से कहां, ए से बी तो जा रही थी तो ए से बी जाएगी, तो इसको आपने रिप्लेस कर दिया सुंदर तरीके से ऐसे। अरे बोलो क्या ये बात क्लियर है क्या, बताओ। रैंडम शेप की बात हो रही है तो अगर रैंडम शेप आ जाए तो घबराने का नहीं, रैंडम शेप आ जाए तो घबराने का नहीं है। रैंडम शेप में कैसे करना है, इनिशियल और फाइनल पॉइंट को सीधा जोड़ दो। बोलो क्लियर है क्या? इनिशियल और फाइनल को जिसे हम बोलते हैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। जल्दी से यहां डायरेक्शन बताएंगे, कर दो शेरों, डायरेक्शन बता दो। फील्ड अंदर, करंट ए से बी, फील्ड अंदर, करंट ए से बी, जहां पाम, जहां पाम वहीं फोर्स, जहां पाम वहीं फोर्स। बोलिए क्लियर है? क्लियर है? थम्स अप है सभी को? कराऊं इस पे क्वेश्चन। तो पहले अंतर समझो, वो बात हो रही थी चार्ज पार्टिकल की जो पहले दस सवाल थे, अब हमने आर्टिकल चेंज कर दिया है, अब आ रही है बात force on a current carrying wire पर। और मैं आपको कह रहा हूं फोर्स का सेक्शन, टॉर्क का सेक्शन मोस्ट प्रोबेबल है, आना ही है क्वेश्चन NEET 2023 में, मान के चलिए। तो इस पे हर तरह का क्वेश्चन आपके पास होना चाहिए, आपकी तैयारी होनी चाहिए। क्लियर है? क्लियर, बहुत सुंदर। हर्षित, आदिति, मेहुल, गरिमा राजपूत, आदित्य कुमार, टिंकू, सुमन कुमार, अहमद, बहुत शानदार। चलिए तो साहब अगर स्ट्रेट वायर है तो भी आता है, रैंडम है तो भी कर लेंगे। पीडीएफ नोट शेयर हो जाएंगे, आप बिल्कुल चिंता नहीं करें। इसी लिंक पर आपको एक Telegram का भी लिंक शेयर करेंगे, जो हमारा Kota Pulse Unacademy का ऑफिशियल है Telegram ग्रुप, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। क्लास खत्म होने के बाद हमारी टीम आपके लिए पीडीएफ शेयर कर लेगी, उसके लिए आप परेशान बिल्कुल भी ना होइए। बढ़े आगे, चलिए साहब। तो ये क्या लिखा हुआ आ रहा है, अब बात कर रहे हैं अगर पैरेलल करंट कैरिंग वायर हो, ये भी बड़ा फेमस टॉपिक है। अभी हम बात कर रहे थे एक सिंगल वायर की, अब दो पैरेलल वायर हैं। आपको इसका फॉर्मूला भी याद होगा, डेरिवेशन की आवश्यकता नहीं है, जब हम क्लास में पढ़ाते हैं तब बताते हैं। Force between two parallel current carrying wire, force per unit length. आइए पेन का कलर चेंज कर लेता हूं, लाल पेन इसमें बढ़िया दिखेगा। एफ अपॉन एल बराबर क्या होगा बताइए, mu naught I one I two upon two pi D.
two pi D. बोलिए क्लियर है क्या? Force between two parallel current carrying wires. हाँ, और ये तो पर यूनिट लेंथ है। मान लो मुझे पाँच सेंटीमीटर पे चाहिए, पाँच सेंटीमीटर पे चाहिए, तो क्या हो जाएगा बताइए? इस एल को वहाँ भेज दीजिए, तो कितना हो जाएगा बताइए? Mu naught I one I two बटे two pi D into L. बोलिए क्लियर है क्या? ठीक है बिल्कुल, हाँ पच्चीस क्वेश्चन की पीडीएफ भी मैं शेयर कर लूँगा, ठीक बात है बिल्कुल। चलिए चलिए बिल्कुल, ये सारी बातें मुझे ध्यान है, आप चिंता नहीं करें, ठीक है। चलो तो एक बार फॉर्मूला जल्दी से लिख लो फटाफट, पेन पेपर लेके बैठो, टेबल कुर्सी पे पढ़ो, हाँ पलंग पे कोई नहीं पढ़ेगा, टेबल कुर्सी पे बैठ के पढ़ो और फॉर्मूला लिखो, एफ अपॉन एल बराबर mu naught I one I two upon two pi D. पूरा आर्टिकल बोलो, क्या किस चीज का फॉर्मूला लिख रहे हो? Force between two parallel current carrying wires. अब इसमें भी पंगे हैं, दोनों पैरेलल वायर में करंट सेम डायरेक्शन में है या अपोजिट डायरेक्शन में? याद करो, अगर सेम डायरेक्शन में होती है तो अट्रैक्शन होता है, अगर सेम डायरेक्शन में होती है तो क्या होता है बताइए? अट्रैक्शन। वो आप चेक कर सकते हो, मैं आपको बता देता हूं, कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है। इसकी मैग्नेटिक फील्ड यहां आएगी क्रॉस, फिर इसमें देखिए फील्ड अंदर है, करंट ऊपर है, फोर्स पीछे की तरफ लगेगा, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। पर ये इतना पॉपुलर रिजल्ट है जो आपको एकदम रिजल्ट टिप्स पे याद होना चाहिए कि हाँ सेम डायरेक्शन में करंट है, अट्रैक्शन होगा सर, अपोजिट में है करंट, रिपल्शन होगा। बोलिए क्लियर है क्या? बढ़ चलें आगे। हाँ सही बात है, बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। चलिए क्वेश्चन की तरफ आ रहा हूं। आ गया साहब, पहला क्वेश्चन आ गया है जेईई मेन दो हज़ार बाईस का। करिए अच्छे से, लैंग्वेज पढ़िए, अटेम्प्ट करिए। मैंने आपको कहा है मैं आपको कॉन्सेप्ट सिखाऊँगा, उससे रिलेटेड क्वेश्चन करूँगा, क्वेश्चन से आपके कॉन्सेप्ट और स्ट्रांग होते जाएँगे। क्वेश्चन करिए, चैट पर ध्यान हटाइए, क्वेश्चन पढ़िए और लगाइए। तीस सेकंड का ब्रेक है, अच्छे से पढ़िए और जो कम समझ पा रहे हैं वो मेरे साथ आइए। दो पैरेलल लॉन्ग वायर, ठीक है साहब, पॉइंट टू जीरो मीटर की दूरी, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। Carrying current of X in each, इसमें भी एक्स, इसमें भी एक्स, मजा आ गया। If the force attraction per metre, अरे बेटा पर मीटर बोले तो क्या दे रखा है, एफ बाय एल।
F by L, then value of X. खुद करेंगे, खुद करें, डरने का नहीं है। डायग्राम बनाइए, जेई के क्वेश्चन है, डरने का नहीं है। कृतिका मालव कह रही है नॉट विजिबल। कृतिका एक बार रिफ्रेश करिए, बिल्कुल एक बार रिफ्रेश करें, बाकी सब लोगों को दिख रहा है। अच्छा उसमें रेड विजिबल नहीं था, ठीक है, अब रेड से नहीं लिखेंगे, बिल्कुल अब रेड से नहीं लिखेंगे, ठीक है। चलिए मनाली आंसर दे रही हैं, आशुतोष आंसर दे रहे हैं, अनुराग आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। देखिए जो करेगा वही आगे बढ़ेगा, ये ध्यान रख लेना। सिर्फ हम वीडियो सुन लेंगे उससे कुछ नहीं होना। अगर आपने पेन साथ में नहीं चलाया, डायग्राम नहीं बनाया, तो फिर कोई फायदा नहीं है, कोई आउटपुट नहीं है उसका, है ना। अपन सब मेहनत कर रहे हैं क्योंकि हमें चीजों को सीखना है, ठीक है। थर्ड थर्ड थर्ड, बहुत बढ़िया, चलिए शानदार। तो अब फॉर्मूला बेस सवाल है, जेई का क्वेश्चन है, घबराने का क्या है। आपको नए क्वेश्चन हम इसलिए ले रहे हैं ताकि आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़े, आप नई लैंग्वेज पढ़ सकें कि हाँ भाई, क्योंकि पीवाईक्यू के क्वेश्चंस, मॉड्यूल के क्वेश्चन वो तो हम सब लोग कर ही चुके हैं। नए क्वेश्चन देखते हैं तो उससे क्या हमारा एप्टीट्यूड डेवलप होता है, नई लैंग्वेज हम पढ़ते हैं, हमारा दिमाग खुलता है। फिजिक्स तो वही रहेगी ना, फिजिक्स कोई थोड़ी ना बदल जाएगी, फिजिक्स तो वही रहेगी। अब एफ बाई एल दे रखा है, कितना दे रखा है बेटे, टू इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स, म्यू नॉट बोल जा, फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, पहली में करंट एक्स, दूसरे में भी current x, upon two pi, distance बता दे पॉइंट टू, पॉइंट टू, ठीक है। तो पाई ने पाई को मारा, पॉइंट ऊपर जाएगा तो ये दस जाएगा, दो और दो चार से चार कट गया, बहुत सुंदर, माइनस सात और दस माइनस छह भी कट गया, ये दो बराबर एक्स स्क्वायर, एक्स बराबर आ गया रूट टू, बहुत बेहतरीन, जबरदस्त, रूट टू आ गया प्यारे। रूट टू बता दो क्या हो जाता है, one point four one four. JEE दो हजार बाईस, दो हजार बाईस का सवाल है, वन पॉइंट फोर वन आ रहा है, आ रहा है तो बताइए, ऑप्शन नंबर तीन, ऑप्शन नंबर तीन। बढ़ चलें आगे, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शानदार। कृतिका मालव, आरती, टिंकू, तनु, ऋषभ, गीतांजलि, सर्वेश, अविनाश, आदित्य, बहुत शानदार। चलिए बढ़ते चलिए, अगला क्वेश्चन खुद पढ़ें, मैं बिल्कुल अब तीस सेकंड शांत रह रहा हूं, आप खुद पढ़िए अच्छे से। जिसका आंसर आ जाए वो मुझे चैट बॉक्स पे बताइए, मैं यहीं हूं। आप आराम से तसल्ली से क्वेश्चन पढ़िए, इमेजिन करिए, फॉर्मूला लिखिए।
हाँ बीच में पानी पी सकते हैं बिल्कुल, कहीं कोई समस्या नहीं है, खा पी भी सकते हैं। हाँ आंसर जिसका आ गया वो देते चले। दो वायर हैं, ठीक है। अब देखो सवाल पढ़कर फॉर्मूला देखकर क्या-क्या दिमाग प्रोसेस करता है, देखिए वो इंपॉर्टेंट है। हमें ना सॉल्यूशन नहीं छापने हैं, है ना, हमें चीजों को सीखना है बेटे। क्वेश्चन पढ़कर मैं कैसे सोचूँगा पेपर में, वो मायने रखता है कि आपको दिख रहा है कि हाँ दो वायर हैं, ठीक है यार, फोर्स की बात हो रही है, वायर पैरेलल है, अरे यार आशीष सर ने फॉर्मूला सिखाया है, पैरेलल वायर का फॉर्मूला क्या होता है, लिखना, लिखेगा तब दिखेंगे ना रास्ते, लिखेगा ही नहीं तो कैसे काम चलेगा। Mu naught I one I two upon two pi D. फिर तुझे क्या लग रहा है, अच्छा पैरेलल डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में करंट है, सेम डायरेक्शन में तो क्या होता है बेटे, अभी बताया था याद कर, सेम डायरेक्शन में अट्रैक्शन होता है, अट्रैक्शन होता है मतलब वाई एक्स की तरफ भागेगा, towards X, towards X, away, away गलत, अवे गलत, ऑप्शन नंबर टू तो गलत हो गया पहली बात। बोलिए क्लियर है? ठीक है, अब हम वैल्यू सॉल्व कर लेते हैं, अब तो कुछ बचा ही नहीं क्वेश्चन में। आ, वायर ऑफ लेंथ एक्स इतना है और मुझे 50 सेंटीमीटर पे पूछा है, तो 50 सेंटीमीटर पे पूछा है, है ना, आ, तो 50 सेंटीमीटर है तो माइनस टू कर दूँ यहाँ पर। म्यू नॉट कितना है, फोर पाई इंटू टेन की power minus seven I one. पहले में करंट कितनी है, पहले में करंट है दो, दूसरे में करंट है तीन, और दूरी कितनी है पाँच सेंटीमीटर। ठीक है साहब, ध्यान से देखिएगा, मेरी कैलकुलेशन गलत हो तो बताइएगा। माइनस टू से माइनस टू कटा, टू पाई से टू कटा, पचास को मैं वहाँ भेज देता हूँ, बढ़िया। तो तीन दूना छः, छः दूना बारह, है ना, बारह इंटू पचास, ठीक है। और साहब ये टेन की पावर माइनस सेवन और अपॉन पाँच। देखो मैं सही कर रहा हूँ क्या, बताओ सही कर रहा हूँ क्या? पाँच से ये दस कटेगा और ये हो जाएगा साहब आपका ट्वेल्व इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स। देखिए मुझे बताइए मैं सही कर रहा हूँ क्या? कैलकुलेशन, कैलकुलेशन सही है क्या? सभी आंसर वन दे रहे हैं, मेरा भी वन आ रहा है क्या? वन पॉइंट टू इंटू टेन के माइनस फाइव, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, शानदार, बेहतरीन, जबरदस्त, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो अब देखो क्वेश्चंस कितने आसान है और कोई नया क्वेश्चन बनकर नहीं आता, ये तो हम लेटेस्ट क्वेश्चन कर रहे हैं। आप देखो जेई के 2022 के, अभी 2023 के क्वेश्चन आएँगे, तो कुछ ऐसा नहीं आएगा कि आपको, आपको डर लगे। आपने जो साल भर अच्छे से पढ़ाई करी है, बस उसको अब अच्छे से लास्ट वन मंथ में बढ़िया रिवाइज करिए, अपने आप पर कॉन्फिडेंस रखिए, फॉर्मूले अच्छे से लिख लिख कर याद करिए, प्रैक्टिस करते रहिए, बहुत अच्छा जाएगा पेपर, आप बिल्कुल चिंता नहीं करें, ठीक है। चलो बढ़ूं आगे बढ़ूं, आंसर आ गया 1.2।
शानदार शानदार सर्वेश कुमार, जबरदस्त। चलिए साहब थोड़ी सी स्पीड बढ़ाते हैं और 2023 का क्वेश्चन करते हैं, लेटेस्ट इस साल का जनवरी अटेम्प्ट, बिल्कुल ताजा और बिल्कुल फ्रेश। क्वेश्चन की लैंग्वेज ही बहुत जबरदस्त है, आप पढ़िए, मैं कुछ नहीं बोल रहा। क्वेश्चन क्या कहना चाहता है पहले आप खुद पढ़िए, क्योंकि देखिए फॉर्मूला लगाने के बाद तो कुछ बचेगा ही नहीं, है ना। सबसे खेल तो लैंग्वेज का ही तो होता है ना, लैंग्वेज पढ़कर मैं उसको क्लिक कर लूं, मैं उसको ब्रेक कर लूं, सारा खेल उसी का है। फॉर्मूला लगाने के बाद तो आपको लगेगा अरे यार ये तो बहुत आसान था। चलो खुद पढ़ो। सर बायो में कुछ बताओ। बेटे मैं फिजिक्स पढ़ाता हूँ। हाँ राहुल खरे, बहुत बढ़िया। लेंथ गलत थी, किसमें लेंथ गलत थी? पांच मीटर ना लेके पचास सेंटीमीटर क्यों लिए पिछले में? अभी देख लेता हूं कहाँ कहाँ। अब वायर ऑफ लेंथ पचास centimetre carrying a current two ampere, ठीक है, parallel to a long wire of length पांच मीटर, इसकी लेंथ पांच है, ठीक है, और इसकी लेंथ है पचास, ठीक है। तो मुझे फोर्स निकालना है on wire Y, force acting on wire Y पूछा है। अच्छा बिल्कुल बात तो सही है, बहुत सही, बिल्कुल। Force per unit length on Y, तो mu naught I one I two upon two pi D, बिल्कुल सही बात है। मुझे ऑन वाई पे बताना है, तो वाई की यूनिट लेंथ का फोर्स है ये, तो बिल्कुल सही बात है। तो पांच मीटर में कितना लगेगा वाई पर? फॉर्मूला सही है, कॉन्सेप्ट सही है, सब कुछ ओके है, बस लंबाई पचास सेंटीमीटर ना लेकर पांच मीटर लेंगे, बिल्कुल सही। तो ऑप्शन उस हिसाब से आप चेंज करिएगा। क्या बात ठीक है क्या? बच्चों वाली बात वापस समझाऊं एक बार? बिल्कुल बिल्कुल, हाँ भाई मुझे फोर्स वाई पे निकालना है। देखो आराम से तसल्ली से समझो, फोर्स मुझे वाई पे निकालना है, तो ये फोर्स पर यूनिट लेंथ है ना, बोले तो एक मीटर पर इतना फोर्स, तीन मीटर पे कितना इंटू तीन, पांच मीटर पे कितना इंटू पांच। फॉर्मूला सही है, कॉन्सेप्ट सही है, सब कुछ ओके है। फोर्स ऑन वाई पूछा है, बेसिकली हमने फोर्स ऑन एक्स निकाल लिया और कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, डन। चलिए चलिए, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आइए साहब इस सवाल पे वापस आइए। ठीक है, बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है। अब नए सवाल का बताइए, वो तो जो आएगा वो आप कैलकुलेशन कर लेंगे, क्लियर है। अच्छा इसी का बता रहे हैं थर्ड, चलिए बढ़िया है, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, सॉल्व करें।
सही है टिंकू, बहुत शानदार। हाँ साढ़े दस बजे ब्रेक दूंगा, साढ़े दस बजे, तीन से चार मिनट का ब्रेक दूंगा साढ़े दस बजे, ठीक है। चलिए तब तक क्वेश्चन करें, खींचें क्वेश्चन। सवाल बढ़िया, लैंग्वेज का ही खेल है, अभी सॉल्यूशन तो बड़ा आसान लगेगा आपको। चलो समझाऊं, चलो अब मस्ती से समझना। क्या कह रहा है, एक करंट कैरिंग रेक्टेंगुलर लूप है, बहुत बढ़िया, शाबाश, पी क्यू आर एस है, पी आर क्यू एस की लंबाई पांच है, ठीक है ठीक है। अमीटर की रीडिंग आई से टू आई कर दी, आई से टू आई कर दी, तो magnetic force on wire P Q बताना है due to wire R S, ratio बताना है, ठीक है, दोनों केस में। अब शानदार समझना होगा क्या, जब पहले करंट आई है, जब पहले करंट आई है, सोचिए यहां करंट आई है रीडिंग, तो यहां आई बाई टू और आई बाई टू होगी। देख लीजिए यूनिफॉर्म वायर है, यूनिफॉर्म वायर है, पी क्यू और आर एस की लंबाई बराबर है, ये भी सौ सेंटीमीटर है, ये भी सौ सेंटीमीटर है, आमने सामने की लंबाई बराबर है, तो जो ऊपर का रेजिस्टेंस होगा वही तो नीचे का होगा, लंबाई बराबर है, क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम है, मटेरियल सेम है, देख लीजिए यूनिफॉर्म वायर हो गया। क्या ये बात क्लियर है कि I by two I by two होगी? अभी बताइए इन दोनों के बीच में फोर्स पर यूनिट लेंथ क्या होगा? Mu naught I one I two upon two pi D, जो भी दूरी हो, ये पहले केस में है। बता दो अगर ये बात क्लियर है तो। जब करंट आई है, हिंदी मीडियम में भी लाइए सर, बिल्कुल बिल्कुल अगली क्लास कोशिश कर रहे हैं हिंदी मीडियम में भी आएगी। हाँ आप डेली आओगे क्या? मैं डेली आऊंगा नहीं आऊंगा वो तो कोई दिक्कत नहीं, आपको रोज पढ़ना है, ये कंपलसरी है, है ना। हमारी टीम लगातार आपके साथ आती रहेगी, रोज फिजिक्स की आपकी क्लास चलेगी, ये बात कंफर्म है, ठीक है। डॉक्टर फोबिया मैंने आपका आंसर दे दिया है, अब आप एक ही प्रश्न को पचास बार पूछेंगे तो अभी यही आंसर आएगा। बिल्कुल हाँ, टीम हमारे पास यहीं बैठी है, तुरंत ब्लॉक भी कर देते हैं वो लोग, हाँ ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, हिंदी मीडियम में हाँ मैं कोशिश करूंगा कि क्वेश्चंस हिंदी मीडियम में भी टाइप किए जाएं, बिल्कुल ठीक है। चलिए चलिए बहुत बढ़िया। तो पहले आप मुझे बताओ, जब करंट आई होगी बच्चों तो I by two I by two आपको ये समझ में आया क्या? और जब करंट टू आई होगी तो बताओ करंट क्या क्या हो जाएगी, ऊपर आई नीचे आई। अब आप सोचो कि फोर्स का क्या होगा। कितना अच्छा सवाल बनाया है कि पहले करंट आई थी। चलो मैं इसी क्वेश्चन को अगली स्लाइड पे ले जाता हूं। देखिए साहब अगली स्लाइड पे डायग्राम बने हुए हैं पहले से, बहुत बढ़िया। यहां करंट पहले आई थी तो यहां आई बाई टू और आई बाई टू होगी, बोलो और जब यहाँ टू आई होगी तो यहाँ आई होगी, यहाँ भी आई होगी। सवाल बढ़िया है। अरे होगा तो एक मिनट के अंदर ही ना, आपको डरने की तो आवश्यकता ही नहीं है। अलग अलग लैंग्वेज पढ़कर ही तो दिमाग स्ट्रांग बनता है। अगर मैं आपको लिख दूं कि ये फॉर्मूला लगाना है तो हर कोई लगा लेगा। अलग अलग तरह की लैंग्वेज पढ़कर ही तो हम अपने आप को स्ट्रांग कर रहे हैं। क्यों हम आपको जेईई मेन के क्वेश्चन करा रहे हैं? क्योंकि आपको नए क्वेश्चन हमें दिखाने हैं, नए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करानी है बस। चलिए आइए इसमें बताइए, पहले केस में एफ अपॉन एल, पहले केस में बताइए mu naught I by two, I by two upon two pi D, जो भी दूरी होगी इनके बीच की वो बाद में भी है, अपॉन एफ अपॉन एल, बाद वाले केस में म्यू नॉट, करंट बता बेटे, I current I upon two pi D. बोलो ऑप्शन आया किसी का? वन इस टू फोर ला रहे हैं कुछ, चलो देख लेते हैं। Mu naught I I mu naught I I two pi D, तो ये हो गया साहब F upon L in first case, F upon L in second case. तो साहब ये सब कट चुका है, बेहतरीन जनाब। तो एक बटा चार आंसर आ रहा है मेरा। अगर आप सेटिस्फाई हैं तो बताइए, वन इस टू फोर आ रहा है मेरा। अगर आप भी इससे सेटिस्फाई हैं, सब कुछ मैंने सही किया है तो जवाब दीजिए। ऑप्शन क्या आएगा वो तो देख लेते हैं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर लॉजिक बताइए। अगर क्या लॉजिक क्लियर है क्या बेटे, लॉजिक क्लियर है क्या? वन इस टू फोर, एक बार चैट बॉक्स में बता दो। Everything is okay, audio video concept समझ में आ रहा है सब, आवाज़ क्लियर आ रही है, स्पीड ठीक है, बातें समझ में आ रही हैं, लेटेस्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, सब खुश हो? चलो चलो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आइए साहब फिर एक बढ़िया क्वेश्चन। अब देखो केवल हम फोर्स पे अटैक कर रहे हैं। पहले हमने क्या क्यूबीबी साइन थीटा पढ़ लिया, बढ़िया दमदार, आठ दस सवाल कर लिए। अब अटैक कर रहे हैं बिल साइन थीटा पर, force between two parallel current carrying wire पर, इस पर अटैक कर रहे हैं। फिर नया क्वेश्चन आ गया आपके साथ, घबराने का नहीं है, लैंग्वेज पढ़िए, ब्रेक करिए, लैंग्वेज पढ़िए, उसको क्रैक करना है। चलो पढ़ो पढ़ो। एनसीईआरटी के क्वेश्चन भी कर लेंगे आपकी खान, चिंता मत करो, जो अभी चल रहा है वो तो उसका तो मजा लो। जेईई मेन के बढ़िया सवाल चल रहे हैं, सारे चैप्टर्स के सेशन ले लेना। अरे बिल्कुल सौम्या सिंह, सभी चैप्टर्स के सेशन होंगे, आप बिल्कुल चिंता नहीं करें। चलिए बहुत बढ़िया। हाँ जी आंसर बताइए, आंसर आंसर बताइए, आंसर।
आंसर बताइए, आंसर। क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़िए, क्या कह रहा है उसको समझिए, चैट पर ध्यान मत दीजिए। अ ट्रायंगुलर शेप्ड वायर, आपसे पूछा है मैग्नेटिक फोर्स ऑन सीडी, इस पर फोर्स बताना है बेटे। तीनों पांच पांच हैं, तो पहले तो ये बता दे एंगल साठ होगा क्या? इसमें हाँ भर दो, सारे पांच पांच हैं, इक्विलेटरल ट्रायंगल, एंगल साठ डिग्री होगा। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। अब सीडी की बात कर लो, ये सी ये डी, सीडी को निकाल के बाहर बना दिया, ये है करंट, ठीक बात है। मैग्नेटिक फील्ड आगे की तरफ, ये मैग्नेटिक फील्ड वायर देख लीजिए। अब मुझे फॉर्मूला याद है, B I L sine theta. कोई मुझे थीटा बता दो तो मेरा काम हो जाएगा। थीटा बता दो, थीटा होता है एल वेक्टर और बी वेक्टर के बीच का एंगल, एल वेक्टर और बी वेक्टर के बीच का एंगल। एल वेक्टर की डायरेक्शन होती है करंट वाली, सी से डी में करंट सी से डी जा रही है, याद करिए। दो वेक्टर के बीच का एंगल कब नापते हैं? जब दोनों की टेल्स मिले। ये एंगल साठ है तो ये भी साठ होगा। बताइए एल और बी के बीच का एंगल, एल और बी वेक्टर के बीच का एंगल साठ डिग्री होगा क्या? बोलिए साठ डिग्री होगा क्या एल वेक्टर और बी वेक्टर के बीच का एंगल? बिल्कुल बिल्कुल आदित्य कुमार, एल वेक्टर और बी वेक्टर, तो फॉर्मूला लगा लीजिए F equal to B I L sine theta. तो बी पता है आपको, बी पता है पॉइंट पांच, आई, आई बताइए, आई, आई करंट, करंट दे रखी है क्या दस एम्पियर, लंबाई बताइए पांच सेंटीमीटर, तो पांच बटे सौ और sine sixty root three by two. बिल्कुल बताइए क्या आंसर आएगा, आंसर बता दें आर्यन राज। मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कैसे पता चली? अरे वाह, ये दे तो रखी है, ये इतने सुंदर तो एरो बना रखे हैं कलरफुल। मैग्नेटिक फील्ड आगे दे रखी है बेटे, डायग्राम में देख लाल रंग के एरो बना रखे हैं। मैग्नेटिक फील्ड हॉरिजॉन्टल है, मैग्नेटिक फील्ड हॉरिजॉन्टल है, ये वायर है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, दो वेक्टर्स के बीच का एंगल, बोलो क्लियर है? आंसर आ रहा है, कितना आ जाएगा बताओ, सॉल्व कर लें, पॉइंट हटेगा तो नीचे कितना जाएगा दस, ठीक है, तो दस से तो दस कट गया, सॉल्व कर लीजिए आप, पाँच और पाँच पच्चीस बटे दो और रूट थ्री इंटू टेन की पावर माइनस टू, कर लेंगे सॉल्व।
बोलिए, क्लियर है? रेड क्लियर दिख नहीं रहा था, चलो कोई बात नहीं, वो तो अब डायग्राम बना हुआ है, वो तो अब मैं उसको चेंज कर नहीं सकता, मैं व्हाइट और येलो से ही लिखूँगा, वो डायग्राम पहले से बना हुआ था। ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है, ऑप्शन नंबर थर्ड आ रहा है। आसान है मामला, बिल्कुल आसान है मामला, बहुत शानदार। ठीक है, कर लेंगे कैलकुलेशन, बढ़ूं आगे? ठीक है, चलिए आगे बढ़ता हूं। साहब ये बड़ा शानदार सवाल है, इंक्लाइन प्लेन पर वायर। आप पूरा ध्यान दीजिएगा, अभी तक का ये सबसे जानदार प्रश्न है। ये NEET 2016 में भी आया हुआ है और ये 2022 में भी आया है। इस पर पूरी जान लगाइएगा, इसको 2 से 3 बार डायग्राम बनाइएगा और समझिएगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है वो देखिए आप, ये एक इंक्लाइन प्लेन है, उस पर ये वायर रखा गया है और करंट ऐसे जा रही है, देखिए करंट ऐसे जा रही है अंदर की तरफ। इंक्लाइन प्लेन है, इंक्लाइन प्लेन पे वायर रखा गया है और करंट अंदर की तरफ जा रही है, ठीक है। और क्या पूछा गया आपको, मिनिमम करंट बतानी है ताकि वो क्या रहे, स्टेशनरी। अब प्रश्न तो ठीक है, जो आएगा वो आएगा। अब मुझे आप स्टेशनरी शब्द देखकर आपके मन में कुछ कुछ हो रहा है क्या, आपके दिमाग में कुछ चल रहा है? स्टेशनरी का क्या मतलब है? स्टेशनरी का मतलब है क्या ना कि आशीष सर कहीं ना कहीं फोर्सेस बैलेंस हो रहे होंगे। हाँ कम ऑन, बहुत बढ़िया, फोर्सेस बैलेंस हो रहे होंगे, मतलब मुझे फोर्सेस बनानी पड़ेंगी, पहली बात। अरे यार वो मास की भी बात कर रहा है, अच्छा मास की बात कर रहा है तो एमजी की भी चर्चा करेगी। अरे यार इंक्लाइन प्लेन पर तो एमजी के कंपोनेंट करते थे, एमजी साइन और एमजी कॉस। यहां तक तो बातें सारी सही है, पर अब सबसे इसमें इंपॉर्टेंट है जो बिल साइन थीटा है ना बेटे, उसकी, उसकी मुझे क्या समझनी है, डायरेक्शन समझनी है। क्या ये बात क्लियर है क्या, ये बताइए। हाँ, अब बैलेंस करना है और वही बात समझनी है। आइए उस बात को अपन अच्छे से समझते हैं। मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है वो देख लीजिए, वर्टिकल अपवर्ड डायरेक्शन में। ठीक है साहब, अब मैं इसको कुछ ऐसा बनाता हूं, आप ध्यान से देखिएगा। ये इंक्लाइन प्लेन है और ये जो करंट है वो अंदर की तरफ जा रही है। मैं ऐसे बाहर से देख रहा हूं ना, तो मुझे करंट अंदर की तरफ जाती हुई दिख रही है। क्या ये बात ओके है? ये आप देख सकते हैं थ्री डायमेंशन में डायग्राम बना हुआ है और लाल पेन से दिखाई नहीं दे रहा तो मैं आपको बता देता हूं, ये आई का जो एरो है इसमें करंट कहां जा रही है, इसमें वायर के अंदर जा रही है। देखिए क्या ये बात क्लियर है? और जो मैग्नेटिक फील्ड है वो कैसी है, वर्टिकली अप। बताओ क्या ये सब ओके है क्या? मैग्नेटिक फील्ड वर्टिकली अप है, क्लियर है?
क्लियर है, क्लियर है। घनश्याम, राधेश्याम, ओम प्रकाश, बिल्कुल सही बात है, शानदार। अब सबसे पहले मुझे बताइए बिल कहां लगेगा? बिल, बिल की बात करिए, सबसे इंपॉर्टेंट फोर्स कहां लगेगा, वो मजेदार है। दो से तीन बार समझिएगा और खुद बनाइएगा। फील्ड कहां? ऊपर, फील्ड ऊपर। बेटे करंट कहां जा रही है? करंट जा रही है अंदर। फील्ड ऊपर, करंट अंदर। जहां पाम फेस करेगा वहीं फोर्स लगेगा, ये फोर्स लगेगा बी आई एल। बोलिए क्या ये बात क्लियर है क्या? ये बता दो शिवम कुमार, क्या ये बात क्लियर है क्या? शानदार सवाल है, शानदार सवाल है। NEET 2016 में भी आया हुआ है और जेईई मेन 2022 में भी आया है, मतलब प्रोफाइल दमदार है, प्रोफाइल दमदार है भाई। राइट साइड में लगेगा, देख लो दूसरी बार और, घर पे तो चार बार सुन लेना, कल वापस वीडियो को पॉज करके, कोई बात नहीं, अभी मेरे साथ दूसरी बार और समझ लो। फील्ड ऊपर की तरफ, फील्ड ऊपर की तरफ, करंट अंदर, फील्ड ऊपर, करंट अंदर, फोर्स यहां लगेगा, बस क्लियर। अब तो धमाधम कंपोनेंट्स कर लेते हैं। ये मुझे रटा हुआ है एम जी साइन थीटा, ये मुझे रटा हुआ है M G cos theta. Bill के कंपोनेंट कर लीजिए, ये 45 है तो ये भी 45 होगा, तो ये हो जाएगा बिल कॉस 45। तो अब स्टेशनरी शब्द है, स्टेशनरी शब्द है, दोनों को बैलेंस कर दीजिए। तो M G sine theta balance करेगा किसको? बिल कॉस 45 को, बिल कॉस 45 को। बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। अब थीटा तो 45 दे रखा है, एल को नीचे ले जाओ, एम बटे एल, ठीक है। जी साइन 45 है तो साइन 45 भी वन बाई रूट टू होगा। बी, बी दे रखा है क्या बेटे? बी दे रखा है पॉइंट वन फाइव, एल को तो भेज ही दिया, I cos forty five one by root two, one by root two से तो वन बाई रूट टू कट ही गया। एम बाई एल दे रखा है क्या? लीनियर डेंसिटी दे रखी है, पॉइंट लीनियर डेंसिटी देखो ना, यूनिट केजी पर मीटर, मतलब ये क्या है, मास पर यूनिट लेंथ ही तो है। मास की यूनिट होती है केजी, लंबाई की होती है मीटर, केजी पर मीटर, केजी पर मीटर। तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई, जीरो पॉइंट फोर फाइव, ये बात ठीक है। और जी हो गया बेटे दस, ये point one five into I, point हटेगा तो नीचे सौ, पॉइंट हटेगा तो नीचे सौ, सौ ने सौ को मारा, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीस आ रहा है लाला, देख तो भाई तीस आ रहा है क्या?
देख लो, मेरा तो तीस एम्पियर आ रहा है। शानदार सवाल है, तीस एम्पियर आ रहा है। हाँ बढ़िया बढ़िया प्रश्न है, NEET में आया हुआ है, जेईई मेन 2022 आ गया अगर इस साल तो लॉटरी लग जाएगी, ध्यान रख लेना। दमदार प्रश्न है, दमदार प्रश्न है। इंक्लाइन प्लेन पर वायर, इंक्लाइन प्लेन पर वायर, बताओ एवरीथिंग इज ओके, सब कुछ फाइन है क्या? तीस एम्पियर डन है, डन है, डन है, बहुत शानदार। चलिए चलिए बहुत बढ़िया। चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, चौदह पंद्रह क्वेश्चन के बाद ब्रेक ले लेंगे, ठीक है, साढ़े दस बजे ब्रेक लेंगे। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, अरे रिपीट की तो जरूरत नहीं है, दो बार तो समझा दिया, अब तो चार बार कल वीडियो आ जाएगा, उसका आराम से रिवाइंड करो, पॉज करो, फिर से रिवाइंड करो, फिर पॉज करो, फिर सुनो, कहाँ टेंशन है, है ना। हाँ दो मिनट का ब्रेक बिल्कुल तनु, पांच मिनट का ब्रेक देंगे, चिंता मत कर। चलो अभी दो क्वेश्चन और कर लो भाई फटाफट। चौदह नंबर पे आ जाओ, बढ़िया सवाल है। अरे स्टेटमेंट के सवाल दमदार होते हैं, स्टेटमेंट के सवाल बच्चे फंसते हैं, अगर इनको अच्छे से कर लिए, क्योंकि इसमें क्या कॉन्सेप्ट ज़्यादा लगते हैं, अगर इनको बढ़िया तरीके से कर लोगे ना तो मज़ा आ जाएगा। और जेई का सवाल और है 2022 का। चलो अच्छे से पढ़ो, दो मिनट लो, सारे फंडे क्लियर होंगे। असर्शन रीजन में क्या होता है, वही बच्चा अटेम्प्ट कर पाता है जिसको सारी बातें आती हैं। बिल्कुल शानदार, बिल्कुल थकना नहीं है भाई, थकेगा कोई नहीं, क्लास में बने रहेंगे बिल्कुल। पांच मिनट का ब्रेक होगा, वापस से मिलेंगे। चलिए साहब, चलिए आंसर बताओ, आंसर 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 नंबर तीन तीन तीन। हिंदी में स्टेटमेंट बेटा, हिंदी में कोशिश कर लेंगे, अभी इंग्लिश में क्वेश्चन टाइप हो पाए थे, अब हिंदी में ट्रांसलेट करवा देंगे इसको, चिंता मत कर। हाँ बिल्कुल, option number two, option number तीन, ऑप्शन नंबर टू तीन। चलो अच्छी बात है, आप आंसर दे रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है। देखिए सही गलत तो सब मैं सिखा दूंगा, उसमें कोई टेंशन नहीं है। और ये लर्निंग प्रोसेस ऐसा ही होता है, गलत होते हैं सही होते हैं, फिर वापस सुनते हैं फिर सीखते हैं, यही तरीका होता है, है ना। क्वेश्चन पढ़ना, अटेम्प्ट करना और उसको दिए गए टाइम में करना, वही तो इम्पोर्टेंट है। हमें बेसिकली एक्यूरेसी तो बढ़ानी है आपकी, फास्टेस्ट अटेम्प्ट करवाना है और विथ हाई एक्यूरेसी। अब क्या कह रहा है, electric force changes the speed of charge particle and hence changes its kinetic energy. बिल्कुल सही बात है, इलेक्ट्रिक फोर्स तो दमदार काम करता है बेटे। इलेक्ट्रिक फील्ड है, इस पे कोई चार्ज पार्टिकल है, इसी डायरेक्शन में फोर्स लगाता है, एफ बराबर क्यू ई, फोर्स आता है, एक्सेलेरेशन आएगा, एक्सेलेरेशन से उसकी वेलोसिटी बढ़ेगी, चेंज कम घट भी सकती है, अगर इलेक्ट्रॉन होगा तो अपोजिट डायरेक्शन में जाएगा, तो उसकी स्पीड को चेंज कर सकता है। बिल्कुल सही, शानदार।
और मैग्नेटिक फोर्स तो कभी चेंज ही नहीं कर पाता। बिल्कुल सही बात है, स्टेटमेंट वन शानदार है, मैग्नेटिक फोर्स तो कर ही नहीं पाता क्योंकि मैग्नेटिक फोर्स का तो वर्क डन जीरो होता है। बहुत बढ़िया, स्टेटमेंट वन सही है, कह दो स्टेटमेंट वन सही है। स्टेटमेंट टू देखो, electric force accelerate the positive charge particle perpendicular to the direction of field और the magnetic force accelerate the moving charge particle along the direction of magnetic field. भैया ये तो गड़बड़ बात हो गई। अगर पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है और आपने उसको इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है तो वो तो उसी डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा, तो उसको तो along the electric field, along the electric field, F बराबर क्यू ई वेक्टर। ये देखिए, अगर किसी चार्ज पार्टिकल को आप किसी इलेक्ट्रिक फील्ड में रख देते हैं, चार्ज पार्टिकल रेस्ट में है, पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है, तो जो फोर्स लगेगा वो तो अलोंग द इलेक्ट्रिक फील्ड लगेगा, अलोंग द इलेक्ट्रिक फील्ड लगेगा। भाई ने गड़बड़ बात बोल दी। फिर आगे क्या बोला, मैग्नेटिक फोर्स एक्सिलरेट, ये भी गलत बात बोल दी, एक्सिलरेट तो कर ही नहीं सकता, मैग्नेटिक फोर्स कहां से एक्सिलरेट करेगा, मैग्नेटिक फोर्स में तो वर्क डन जीरो होता है, तो स्पीड तो कांस्टेंट रहती है। बिल्कुल स्टेटमेंट टू गलत है। बढ़िया, अच्छा सवाल मिल गया भाई, स्टेटमेंट टू गलत है, तो statement one is correct, statement two is incorrect. बताइए क्लियर हुआ मामला? अच्छे अच्छे सवाल हैं, नए सवाल हैं। सबसे बड़ी बात कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, असर्शन रीजन के क्वेश्चन है और बढ़िया जेईई मेन के क्वेश्चन है। कॉन्सेप्ट वही है जो हमारी कॉपी में, फिजिक्स तो वही रहेगी, वो हमेशा वही रहेगी। नए क्वेश्चन करने से ही तो दिमाग खुलता है। चलिए चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। एक्सिलरेट, हाँ, पर वो कह रहा है ना along the direction, along the direction थोड़ी ना होगा, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर फोर्स लगता है ना, बिल्कुल, इसलिए ठीक है। चलिए आइए साहब, तो साढ़े दस हो चुके हैं, तो नहीं साढ़े दस नहीं हुए, अभी दो मिनट हैं, तो ये कॉन्सेप्ट सिखा देता हूं, फिर अपन ब्रेक ले लेंगे, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया, ठीक है। तो बात करते हैं अगर कोई क्लोज लूप मैग्नेटिक फील्ड में रखा गया हो, तो सबसे पहली बात तो आप मुझे बताइए फोर्स का फॉर्मूला क्या था, I L cross B, I L cross B. सोचिए अगर फील्ड यूनिफॉर्म है, फील्ड यूनिफॉर्म है और आपने कोई लूप रख दिया, कोई आपने लूप रख दिया, कैसा भी, स्क्वायर, ट्रायंगल, इरेगुलर शेप का कोई भी लूप होना चाहिए। सोचिए अगर वो लूप है, करंट कैरिंग लूप है, पहला शब्द इंपॉर्टेंट, लूप होना चाहिए, करंट कैरिंग लूप होना चाहिए, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होनी चाहिए। तो बता बच्चे एल वेक्टर कितना है इसका, एल वेक्टर लूप का, एल वेक्टर जीरो है। तो याद करिए, अगर किसी लूप को, अगर किसी लूप को, करंट कैरिंग लूप को यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया जाए तो बताइए force, net force on the loop is always zero. तो तीन शब्द अच्छे से आने चाहिए, सिर्फ जीरो बोलने से काम नहीं चलेगा। लूप होना चाहिए, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होना चाहिए, करंट कैरिंग लूप होना चाहिए, तो net force, net magnetic force on the loop will be zero. Clear है? तो दस बज के तीस मिनट हो गए, एक क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूं, तीन मिनट का ब्रेक ले लेते हैं। दस तीस हुई है, दस तैतीस पर फिर से मिलेंगे, फिर एक घंटा सवा घंटा और पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए सर, क्वेश्चन मैं आपके सामने स्क्रीन पे छोड़े जा रहा हूं, जो क्वेश्चन पढ़ भी सकते हैं वो सॉल्व भी कर लें। अच्छा सवाल है, ए आई पी एम टी में आया हुआ है। चलिए मिलते हैं तीन।
हाँ जी बच्चों, आवाज आ रही है? वापिस ब्रेक खत्म हो गया, पढ़ाई शुरू करते हैं। आवाज आ रही हो, ऑडियो वीडियो क्लियर हो, जल्दी से बताइए, फटाफट जल्दी से आ जाइए। हाँ क्लियर है, ऑल क्लियर, बढ़िया क्वेश्चन। तो बात चल रही है लूप की, बात चल रही है लूप की। अगर लूप, करंट कैरिंग लूप किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाए, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाए, तो नेट फोर्स हमेशा जीरो होता है। बेहतरीन सवाल है, ध्यान से देखिएगा। है ये लूप तो नेट फोर्स तो जीरो है, ये बात तो तय है। तो इन तीनों का जो रिजल्टेंट आएगा वही, वही फोर्स इस पर अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, तभी तो नेट फोर्स जीरो होगा। सोचो ना भाई, मुझे ये तो पता है कि आशीष सर लूप पे नेट फोर्स जीरो है, अब तीन आर्म पे फोर्स दे रखे हैं, तो चौथी आर्म पर फोर्स इस तरह से लगेगा ताकि नेट फोर्स जीरो हो जाए। तो पहले का रिजल्टेंट निकाल लो, एफ थ्री आगे एफ वन पीछे है, तो यहां कितना बचेगा, F three minus F one opposite direction में, और एफ टू कहां है, नीचे की तरफ। अब बताइए ये दोनों कितने डिग्री पर हैं, 90 डिग्री पर। इनका रिजल्टेंट कितना आएगा, 90 डिग्री पर रिजल्टेंट कितना होता है, A square plus B square, A square plus B square. तो under root of F three minus F one का whole square plus F two square. इतना ही फोर्स, ये रिजल्टेंट आया यहां, इतना ही फोर्स मैग्नीट्यूड में, बट, बट डायरेक्शन में बिल्कुल अपोजिट, तभी तो नेट फोर्स बेटे लूप पर जीरो होगा। तो आंसर कौन सा आ जाएगा, option number four, option number four. बताइए क्या ये बात क्लियर है? दो शब्द बोल लो, दो शब्द बोल लो। नेट फोर्स, नेट फोर्स कितना, जीरो होना चाहिए, नेट फोर्स जीरो होना चाहिए। तीन आर्म पे फोर्स दे रखा है, तीन आर्म पे फोर्स दे रखा है, तो आपने उन तीन आर्म का पहले रिजल्टेंट निकाल लिया, और चौथी आर्म पर इतना ही फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा, तभी तो लूप पर नेट फोर्स जीरो होगा। बोलिए पढ़ें, बिल्कुल बच्चे आते जा रहे हैं, आइए फटाफट। अगला क्वेश्चन 2010 का, इसी तरह का क्वेश्चन, ताकि ये वाला कॉन्सेप्ट मजबूत हो जाए, ये वाला कॉन्सेप्ट मजबूत हो जाए। चलिए फिर से पढ़िए फटाफट और अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़िए।
आपस में बात ना करें, धीरज तू देख ले, तू ये कर ले, तू वो कर ले, फालतू की गप्पों में मत उलझो। पढ़ाई पर ध्यान दो, चैटिंग पर मत ध्यान दो ज्यादा, आउटपुट आना चाहिए। क्लास खत्म होने के बाद लगे कि यार हमने काफी बातें आज सीख ली, मजा आ गया, ये वाली फीलिंग आनी चाहिए क्लास खत्म करके। तब तो मैं कल से फिर क्लास पढ़ूंगा, फिर आगे पढ़ूंगा, फिर पढ़ूंगा, तभी तो मजा आएगा। चलिए चलिए, बहुत बढ़िया। हाँ क्लास में बिल्कुल कराया था, बिल्कुल बिल्कुल क्लास में कराया था। अच्छा सवाल है इसलिए वापस समझा रहे हैं। देखो मुझे जो शब्द पसंद है, क्या वो तुम्हें शब्द पसंद है क्या? मुझे क्या पसंद आ रहा है? करंट कैरिंग लूप। मुझे समझ में आ रहा है यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। मुझे तो दो शब्द पसंद आ गए, करंट कैरिंग लूप है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, तो नेट फोर्स होगा जीरो। मुझे तो ये बात बढ़िया लगी। ये स्क्वायर लूप है, करंट कैरिंग है, पेन का कलर बदल लेता हूं, ये सब येलो कलर ले लिया, शानदार चमकता हुआ, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है, if force on one arm. अब आपको ये तो पता है चारों आर्म पे जो फोर्स लगेगा उनका बेटा जी रिजल्टेंट जीरो आना तय है। अरे बोलो, अब एक आर्म पर दे रखा है एफ, बाकी पूछा है force on remaining three arm. इन तीनों आर्म पर लगने वाला नेट फोर्स बताओ भाई, F net on three arms, बताओ कितना होगा? थ्री आर्म पे लगने वाला फोर्स कितना हो जाएगा? माइनस का एफ। तभी तो, तभी तो कितना होगा नेट? जीरो। बोलिए, ऑप्शन नंबर टू, शानदार, अच्छा सवाल है, बढ़िया। माइनस एफ होगा। फटाफट से दो शब्दों पे गौर कर लो। लूप होना चाहिए, बोलो हाँ है क्या? लूप होना चाहिए। दूसरा यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड होनी चाहिए। नेट चारों आर्म पर नेट फोर्स जीरो आएगा, एक आर्म का एफ है तो तीनों आर्म पर मिलकर, तीनों आर्म पर मिलकर माइनस एफ आएगा। क्लियर है? चलिए साहब, बहुत बढ़िया, अच्छा सवाल था। आइए साहब आगे बढ़ते हैं। ये है दमदार सवाल। अब हम जो यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड चिल्ला रहे थे ना, यूनिफॉर्म यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड चिल्ला रहे थे, अब उसको हमें सही करना है और उसी के लिए हमने ये सवाल लेकर आए हैं। यहाँ पर NEET 2016 में आया हुआ है, दमदार क्वेश्चन है। इसमें क्या-क्या कॉन्सेप्ट लगेंगे उस बात को आप समझिए। यहां फील्ड नहीं दे रखी तो फील्ड कौन प्रोड्यूस करेगा? फील्ड को कौन प्रोड्यूस करेगा? फील्ड प्रोड्यूस करेगा वायर, स्टेप नंबर वन। तो इन्फानाइट वायर के कारण जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो होती है mu naught I upon two pi A. पहला लॉजिक।
अगर हम जब वायर ए बी की बात करेंगे, जब हम वायर ए बी की बात करेंगे बेटे, तो ए बी की दूरी से दूरी कितनी है, L by two. A B के लिए दूरी लूंगा एल बाई टू। जब वायर सी डी के लिए बात करूंगा, सी डी के लिए बात करूंगा तो दूरी लूंगा इस वायर से L plus L by two, three L by two. इनकी बात नहीं करूंगा, इन पे जो फोर्स लगेगा वो इक्वल एंड अपोजिट लगेगा, वो दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे। जितना भी फोर्स लगेगा आर्म सीबी पे और एडी पर वो इक्वल एंड अपोजिट होगा। पर एबी और सीडी पर इक्वल अपोजिट तो होगा पर वो कैंसिल नहीं करेगा क्योंकि फील्ड दोनों के लिए अलग-अलग आएगी। क्या ये बात क्लियर है? मैंने क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया है, एक फेमस और इंपॉर्टेंट प्रोफाइल है, आपको आनी चाहिए। अभी मैंने क्वेश्चन को सॉल्व नहीं किया। पहले आप ये बताइए, step number one, magnetic field कौन पैदा करेगा? मैग्नेटिक फील्ड कौन पैदा करेगा? मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेट वायर पैदा करेगा। स्ट्रेट वायर की मैग्नेटिक फील्ड होती है mu naught I upon two pi A, इस बात का ध्यान रखिएगा। वायर ए बी के लिए बात करेंगे तो दूरी एल बाई टू लेंगे और वायर सी डी के लिए बात करेंगे तो दूरी होगी थ्री एल बाई टू। बताइएगा ये बात क्लियर है क्या? बहुत शानदार। अब इसको अच्छे से सॉल्व करके दिखा देता हूं मैं आपको। आइए साहब, चलिए तो अब इस क्वेश्चन की बात करते हैं। तो पहले बात करता हूं मैं वायर ए बी पर। तो ए बी पे बात करिए तो पहले तो फॉर्मूला लगा दीजिए, force per unit length mu naught I one I two upon two pi D. किस किस की बात कर रहे हैं? Between X Y and A B, दो पैरेलल करंट कैरिंग वायर। बोलो बात क्लियर है? तो आइए फोर्स अपॉन लेंथ इस पर निकालना है, इसकी लंबाई कितनी है? एल, म्यू नॉट, पहली करंट आई, दूसरी करंट छोटा आई, अपॉन अपॉन टू पाई, दूरी बताइए, दूरी, ये दूरी कितनी होगी? L by two. वो मैंने आपको मैग्नेटिक फील्ड बताने का मेरा रीजन ये था क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म नहीं है। अगर मैग्नेटिक फील्ड यूनिफॉर्म होती तभी फोर्स जीरो होता। वायर ए बी पर मैग्नेटिक फील्ड अलग है, वायर सी डी पर मैग्नेटिक फील्ड अलग है, ये बात इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये फोर्स आ गया। अब आप बताइए सेम डायरेक्शन में करंट है, सेम डायरेक्शन में करंट क्या होता है? अट्रैक्ट। सेम डायरेक्शन में करंट होता है अट्रैक्ट, इस पर फोर्स यहां लगेगा तो इसको मैं एफ वन बोल दूं तो ये कितना हो जाएगा बताइए? एल से एल कट गया, ये एल और एल अलग अलग तो नहीं है कहीं, ये भी एल है, ये भी एल है, एक बार मैं देख लेता हूँ। एल एल तो सब समय सेम है ना, एल ये भी एल है, वहाँ भी एल है, चलो ठीक है, फिर तो कोई टेंशन नहीं है। एल से एल तो कट गया, ये टू से टू कट गया, ये आ गया म्यू नॉट आई आई बटे पाई।
देखो क्या ये सही है क्या। अब मैं बात करूंगा between X Y and C D. सवाल इंपॉर्टेंट है और कठिन सवाल है, इसलिए ध्यान से देखिएगा। अब एक्स वाई और सी डी की बात करिए, सबसे पहले फॉर्मूला लिखिए, force point length mu naught I one I two upon two pi D. सबसे पहले फॉर्मूला लिखिए, बोलो क्लियर है क्या? फॉर्मूला लिख लिया, बहुत बढ़िया। एफ फोर्स इस लंबाई पे निकालना है, इस सी डी वायर पे, सी डी वायर की लंबाई कितनी है, एल, म्यू नॉट, पहली करंट आई, दूसरी करंट छोटा आई अपॉन टू पाई। आंखें खोलिए, नींद नहीं आनी चाहिए, आंखें खोलिए। दूरी L plus L by two, नींद कोई नहीं लेगा भाई, थ्री एल बाई टू, दूरी दोनों पैरेलल वायर के बीच की दूरी थ्री एल बाई टू। एक बार चैट बॉक्स पर लिख लो, जग रहे हैं सब, हाँ नींद कोई नहीं लेगा, एक बार चैट बॉक्स पर लिख दो भाई। हाँ जगना जरूरी है, जागते रहें। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बढ़िया सवाल है जनाब, बढ़िया सवाल है। एल से एल कटेगा, एल से एल कटेगा, और बताइए, और बताइए, टू से टू कटेगा तो ये आ जाएगा म्यू नॉट आई आई बटे थ्री पाई। और ये देखिए डायरेक्शन कैसी है, अपोजिट डायरेक्शन है, अपोजिट, अपोजिट है तो क्या करेगा, रिपेल करेगा, रिपेल करेगा, रिपेल करेगा। ये एफ टू आ गया। अब बताइए बड़ा कौन है, बड़ा कौन है? यहां बड़े नम तीन से भाग दे रहे हैं, यहां एक से भाग दे रहे हैं, बड़े से भाग देंगे तो एफ टू तो हो गया छोटा, एफ वन हो गया बड़ा। बताइए नेट फोर्स क्या आएगा बच्चे, नेट फोर्स क्या आएगा? नेट फोर्स आएगा F one minus F two, F one minus F two. बताइए मुझे एक बार चैट बॉक्स पे बता दो, सब ओके है कि? हाँ जगना हो गया, सब जोश में है, बहुत अच्छी बात है, जग रहे हैं, बहुत बढ़िया, कोई नहीं सोएगा, बहुत शानदार। अब मुझे बता दो सब्ट्रैक्शन समझ में आ गया क्या? क्योंकि इन दोनों में तो करंट सेम डायरेक्शन में है, करंट सेम डायरेक्शन में होती है, करंट सेम डायरेक्शन में होती है तो अट्रैक्शन होता है, इसके बगैर काम नहीं चलेगा भाई, सेम डायरेक्शन में करंट, हाँ, और वो उसको क्या करेगा, रिपेल करेगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अरे A K J F equal to bill से भी निकाल सकते हैं भाई, mu naught I one I two upon two pi D, A K J उसी से तो आया बेटा, बिल ही तो है ये, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। ठीक है, अब घटा दो, एफ वन, एफ वन बड़ा है तो mu naught I I upon pi minus mu naught I I upon three pi. पूरा सॉल्व करना है, छोड़ना नहीं है, छोड़ देते हैं ये तो दिक्कत है, आता है, अरे आता है कैलकुलेशन में तो गड़बड़ हो जाएगी, आता है, आते आते में ही दिक्कत हो जाएगी। पूरा सॉल्व करना है एंड तक, अब हो जाएगा, अब कर लेंगे, उसमें मजा नहीं है।
Two mu naught I I upon three pi. अब बताओ, two mu naught I upon three pi. Net खत्म होने वाला है, बहुत बढ़िया, कोई बात नहीं, जब तक चल रहा है तब तक देख ले भाई, कल देख लेना वापस, ठीक है। तो two mu naught I I upon three pi, बोलो क्लियर है क्या? देख लें कोई ऑप्शन है क्या ऐसा? Two mu naught I I upon three pi, L कहाँ से आ रहा है? एल तो कट जाएगा, एल नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो two mu naught I upon three pi, बोलो सही है क्या कैलकुलेशन? सही है, करेक्ट है, करेक्ट है, करेक्ट है। हाँ टाइपिंग में गड़बड़ हो गई होगी वो, ये एल और ये एल सेम है, अगर अलग अलग होंगे तो कैंसिल नहीं होगा। ये एल और ये एल तो सेम है, ये भी एल वही है, तो, तो कट जाएगा, ठीक है। बढ़ूं आगे, बढ़ूं, चलो चलो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अच्छा वन ऑप्शन है वैसा, हाँ ठीक है, तो फिर तो बहुत ही बढ़िया, वन है तो सही। Two by three mu naught I upon pi, अरे बहुत बढ़िया, सही तो है। Two mu naught I I upon three pi, correct correct जनाब, करेक्ट, ऑप्शन नंबर वन है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए साहब शानदार, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल भी इसी तरह का है, ये आपके लिए होमवर्क दे रहा हूं मैं, आप इसको करिएगा। कॉन्सेप्ट वही है, कॉन्सेप्ट वही है। Loop loop loop, current carrying loop, uniform magnetic field, net force zero, ठीक है, बिल्कुल। चलिए चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आइए साहब, जेईई मेन 2023 का, चलिए साहब लेटेस्ट सवाल आ गया है। रात के 11 बजने वाले हैं, पर क्वेश्चन लगातार आते जा रहे हैं और नए क्वेश्चन आ रहे हैं, सबसे बड़ी बात यह है। चलिए बने रहिए फिर तो, लगाते जाइए नए क्वेश्चन, मजा तो तभी है, नए क्वेश्चन आए, नई लैंग्वेज आए। करा हुआ क्वेश्चन आता है नोट्स वाला, पीवाईक्यू वाला, वो तो सबको हमें आते ही हैं। मजा तो नए क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़कर उसको क्रैक करने का आनंद अलग है। चलिए साहब लेटेस्ट 2023 पढ़िए, दो मिनट तीन मिनट आपके पास हैं, पढ़कर इसको अच्छे से सॉल्व करिए, फिर मैं बताता हूं। बिल्कुल बिल्कुल। अर्थ magnetism बेटे शुभम कुमार कल आएंगे अर्थ magnetism, कल Magnetic इफेक्ट का सेशन नंबर टू होगा भाई बच्चों, कल Magnetic इफेक्ट का सेशन नंबर टू होगा। आज मैंने फोर्स वाला सेक्शन किया है, अभी एम्पियर्स लॉ भी आएगा, बायोसावर्ट लॉ के कुछ क्वेश्चंस करेंगे, क्योंकि वो तो हमने अच्छे से आता है। फोर्स वाला सेक्शन सबसे मोस्ट प्रोबेबल है, क्योंकि हमें भी पता है कि हम पूरा Magnetic इफेक्ट तो कैसे पढ़ सकते हैं दो दिन में, हम उसी चीज को हाईलाइट कर सकते हैं जिस पर ज्यादा क्वेश्चंस आते हो, ज्यादा प्रोबेबल हो, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हो, वही पढ़ सकते हैं।
बढ़े आगे, चलो ऑप्शन नंबर वन दे दिया काफी बच्चों ने, अच्छी बात है। देखिए कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है, उसके लिए तालियां हैं कि हम क्वेश्चन पढ़ रहे हैं, नए क्वेश्चन के लिए हम तैयार हैं, वो मैटर करता है। और बाकी तो प्रैक्टिस करके सही हो ही जाएगा, उसमें तो कोई बड़ी बात है ही नहीं, है ना, घबराने का नहीं है। तो दो लॉन्ग पैरेलल स्ट्रेट वायर हैं पी और क्यू, जिसमें 10 एम्पियर करंट आ रही है, kept parallel to each other at 5 centimetre distance. धमाधम डायग्राम बनाइए, दोनों में 10 एम्पियर करंट है, दोनों में 10 एम्पियर करंट है और दूरी कितनी है 5 सेंटीमीटर, ठीक है। फोर्स बताइए, फोर्स पर यूनिट लेंथ क्या होता है, mu naught I one I two upon two pi D, शायद याद हो रहा होगा, mu naught I one I two upon two pi D, current दोनों में सेम है तो आप ऐसा लिख सकते हैं म्यू नॉट आई आई तो I square upon two pi D. बताइए क्या बात ये क्लियर है, बोलिए क्या ये बात क्लियर है। Magnitude of magnetic force experience by 10 centimetre length is F one, ten centimetre, इस एल को वहां भेज दिए चाहिए तो, चाहे तो इस एल को वहां भेज दीजिए, कोई टेंशन नहीं है। Two pi D into L, L बोले तो 10 सेंटीमीटर, ये हो गया केस नंबर ए, पहले की बात। अब वो क्या कह रहा है, अब वो क्या कह रहा है, अगर दूरी को आधा कर दिया जाए और करंट को डबल कर दिया जाए, दूरी आधी, नया फोर्स, नया फोर्स बताइए F2, दूरी आधी 2 पाई, दूरी आधी D by two, current double two I, current double. बोलिए अब देखिए कितना अच्छा सवाल है, दो का स्क्वायर चार हो गया, ये दो घूम के ऊपर जाएगा तो F2 आ गया आपका 8 टाइम्स ऑफ F1। कुछ रॉकेट साइंस थोड़ी ना आएगी पेपर में, आपको इसको कॉन्फिडेंस लेवल पे लाना ही पड़ेगा जो हम लोग पढ़ रहे हैं। अब ये देखो आप जेईई मेन का सवाल है जनवरी अटेम्प्ट का, है ना, तो लेटेस्ट क्वेश्चन है, वही चीज जो हम पढ़ रहे हैं वही पूछा जाएगा। क्वेश्चन की लैंग्वेज चेंज हो सकती है, नई नई क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ने से ही हम दिमाग हमारा खुलता है। बताइए एट एफ वन आ रहा है क्या, एट एफ वन क्लियर है? Option number one, option number one, eight F one. चलिए साहब बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं, बढ़े, ओके कर दीजिए एक बार। सर आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज सारा इलेक्ट्रॉनिक्स आप ही रिवीजन करवा दो प्लीज, हम लोग बस रिवीजन से ही मार्क्स गेन कर लेंगे, आप बस रिवीजन करा दो। बिल्कुल उत्कर्ष कुमार पूरी कोशिश करेंगे, और कोशिश क्या पूरा ही रिवीजन कराएंगी, पूरी हमारी टीम आपके साथ है, पूरा हमने प्लान कर रखा है, सारा का सारा रिवीजन करवाया जाएगा इसी चैनल पर, Kota Pulse पर, ठीक है, तो आप बिल्कुल परेशान ना हो। चलो साहब आगे बढ़ते हैं, 2023 का फिर से लेटेस्ट क्वेश्चन। चलिए पढ़िए क्वेश्चन खुद से, सारे नए क्वेश्चन आ रहे हैं, नए बिल्कुल क्वेश्चन, नई लैंग्वेज, अच्छे से बिल्कुल हिंदी में क्वेश्चन दीजिए, मैं बिल्कुल अगली बार से कोशिश करूंगा कि हिंदी में क्वेश्चन आएंगे।
आप हैं तो फिजिक्स मुमकिन है। अरे बिल्कुल, फिजिक्स आपकी खुद की प्रैक्टिस से मुमकिन होगी, मेरे से और किताब से और नोट से नहीं होगी, आपकी प्रैक्टिस से होगी। प्रैक्टिस करते रहोगे तो सब मुमकिन होगा। ठीक है प्रशांत यादव, बहुत बढ़िया प्रशांत यादव। चलिए साहब बढ़े आगे, अगला क्वेश्चन करिए। अगला क्वेश्चन दमदार है और पूरा मुझे सॉल्व करके बताइए तब मजा आए, केवल फॉर्मूले बोलने से काम नहीं चलेगा। चलो आप चैट पर छोड़ दीजिए, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिए, कुछ नहीं बोल रहा मैं, क्वेश्चन पढ़िए, यहीं खड़ा हूं मैं साइड में, पढ़ो। हम्म, जानबूझकर मैं पता कौन सा क्वेश्चन लेकर आया हूं, ये पहला वाला टॉपिक नंबर वन, वो वायर वायर के अब आपने फॉर्मूले पढ़ लिए, वो दिमाग में बैठ गए, bill sine theta mu naught I one I two upon two pi D, change कर दिया। चार्ज पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में, हाँ चार्ज पार्टिकल, अब बिल नहीं लगेगा लाला, चार्ज पार्टिकल, फिर uniform magnetic field, right angle, आपको कहा था ना सबसे पॉपुलर राइट एंगल है, बोला था ना। पोटेंशियल डिफरेंस का फॉर्मूला बोल, आर बराबर root two M Q V in terms of potential difference, ये होता है। अब पूरा सॉल्व करो, स्क्वायर कर दो, आर स्क्वायर बराबर two M Q V upon Q square V square, एक क्यू से क्यू काट दो, क्या पूछा उसने, मास पूछा है, तो मास तो यहीं रख दो, बाकी वहां भेजो, R square Q V square upon two M तो चाहिए इंटू we. करिए सॉल्व, पूरा करके बताइए, मजा तब है। सम्यक जैन ने सबसे पहले आंसर दिया है, बहुत बढ़िया, 144। सुमन कुमार ने भी दे दिया, मोहम्मद फरकुन अहमद, ऋषि, अरे मजा आ गया साहब, मजा आ गया, मजा आ गया। चार बच्चों ने सही आंसर दे दिया इतना जल्दी, जेईई मेन का लेटेस्ट क्वेश्चन, बहुत बेहतरीन, बच्चे पढ़ रहे हैं और इसी तरीके से अगर हम पढ़ते रहेंगे तो मचा देंगे बिल्कुल। 144, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बस यही चाहिए लगन, बिल्कुल ठीक है। 144 एग्जैक्ट आ रहा है साहब, 144 इंटू टेन के माइनस एट, एटीन। अब बताइए, मैं पूरा सॉल्व करके दिखाता हूं आपको। रेडियस, रेडियस कितनी है, 3 सेंटीमीटर, तो 3 सेंटीमीटर है तो 3 इंटू टेन की पावर माइनस टू का स्क्वायर। क्यू बताइए, क्यू कौन है, पार्टिकल का क्यू दे रखा है 2 माइक्रोकूलम, 2 इंटू टेन की power minus six. Magnetic field बताओ, मैग्नेटिक फील्ड बताओ, 4 मिली टेस्ला, तो 4 मिली मतलब 10 की पावर माइनस तीन का whole square upon, upon two. V बताओ, पोटेंशियल डिफरेंस बताओ, 100 वोल्ट।
कैलकुलेशन भी आनी चाहिए भाई, कैलकुलेशन भी आ सकती है पेपर में। तो तीन का स्क्वायर नौ, ये माइनस चार, दो इंटू टेन की पावर माइनस छः, चार का सोलह और ये माइनस छः अपॉन दो इंटू सौ बराबर एम। ठीक है साहब, अब बताइए दो से तो दो कट गया, सिक्सटीन नाइन जा वन फोर्टी फोर हो गया, ये छः और छः बारह, बारह चार सोलह, दो ऊपर जाएगा माइनस अठारह। भाई साहब बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर आ रहा है वन फोर्टी फोर। बेहतरीन बेहतरीन। 2023 का लेटेस्ट सवाल, जनवरी अटेम्प्ट, जेईई मेन 2023। कई बच्चे सोच रहे हैं यार 2023 का पेपर हो गया क्या? अरे जेईई मेन में दो अटेम्प्ट होते हैं, ये जनवरी अटेम्प्ट के लेटेस्ट क्वेश्चन है, एक अटेम्प्ट अप्रैल से है, 6 अप्रैल से है। बिल्कुल, चलिए शानदार, जिनका 144 आया उसके लिए तालियां। बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, बेहतरीन। इसी तरह से नए सवाल करते रहेंगे ना, मन खुश होता रहेगा। चलिए साहब बहुत बढ़िया, तो 20 सवाल हो गए, 20 सवाल हो गए हैं। 10 सवाल हमने कर लिए F बराबर Q B B sine theta पर, और 10 सवाल के आसपास कर लिए F बराबर बिल साइन थीटा और, और mu naught I one I two upon two pi D. आप स्वागत करिए बायो सावर्ट लॉ जो सभी को आता है, सभी को आता है। फॉर्मूला इसलिए लिखा है, कभी कभार वेक्टर फॉर्म में पूछ लिया जाता है, वेक्टर फॉर्म भी आना चाहिए, वेक्टर फॉर्म भी आना चाहिए। तो डीबी वेक्टर, वेक्टर फॉर्म आना चाहिए, mu naught upon four pi I D L cross R upon R cube. क्योंकि हमें क्या फॉर्मूले तो सारे याद होते हैं, सर्कुलर कॉइल का वो फॉर्मूले नहीं लिख रहा हूं, वो सब नोट्स में है, पूरा थोड़ी ना पढ़ा सकते हैं भाई, वो तो सब नोट्स में है। सर्कुलर कॉइल का centre mu naught I upon two R, N turns हो तो N mu naught I upon two R, semi circle हो तो mu naught I upon four R, circular coil की एक्सिस पे निकालना हो तो फॉर्मूला, वायर का, इन्फाइनाइट वायर का, सेमी इन्फाइनाइट वायर का, वो तो सब अपन क्लास नोट्स में कर चुके हैं, है ना। तो बेसिकली हमें तो क्या करना है, क्वेश्चन की प्रैक्टिस से हमें बातें आगे बढ़नी है। चलिए चलिए, तो ये इसलिए कराया बच्चों, बायो सावर्ट लॉ का वेक्टर फॉर्म ही कभी कभार आ जाता है, इसलिए मैंने सोचा कि आपका ध्यान उस तरफ मैं खींच सकूं, इसलिए मैंने इस स्लाइड को यहां ऐड किया। बोलिए, ठीक है साहब, आइए साहब क्वेश्चन पे आ जाइए। 2023 का फिर क्वेश्चन आ गया है। ये बड़ा पॉपुलर सवाल है, ये नंबर ऑफ टर्न्स का इतना पॉपुलर क्वेश्चन है, इसको आप बढ़िया अच्छी तरीके से समझिए। ये एक फेमस प्रोफाइल है, मुझे ऐसा याद है कि 2 से 3 बार तो ये NEET में आ चुका है, और जेईई मेन में तो 2023 में आया ही आया है, है ना। तो इसको पहले आप बढ़िया, मैं आपको समझाता हूं, पहले आप इसको पढ़ लो, फिर आप इस तरह के एक दो क्वेश्चन और करना।
बड़ा जबरदस्त और अच्छा सवाल है, आपको आना चाहिए और एक फेमस प्रोफाइल भी है ये पेपर की। ठीक है, बहुत बढ़िया, गजब गजब, बेहतरीन। हाँ, बारह बजे तक जग जाओगे क्या, या साढ़े ग्यारह, पौने बारह? एक बार कमेंट करके बता देना भाई। मैं तो प्लान करके नहीं आया हूं, नौ बजे से लिखा है। आकाश सर यहीं बैठे हैं मेरे पास। हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो देखते हैं कब तक आपकी एनर्जी बचती है, तब तक पढ़ाते रहेंगे। आइए, अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, इस क्वेश्चन को समझो, क्वेश्चन को समझो। क्वेश्चन बहुत तगड़ा है। ऑप्शन नंबर वन जो कह रहे हैं अच्छी बात है, ऑप्शन नंबर वन सही है, टू सही है, थ्री सही है, ठीक है, वो देखते हैं। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक वायर है जिसको बेंड किया गया circular coil of N turns. इसको आप समझ लो, ये बहुत जगह काम आ जाएगा। एक वायर है, लेट उसकी लंबाई एल है, अब इसको आपने टर्न कर दिया ऐसे, let the radius is R, ठीक है। अगर एक टर्न में कन्वर्ट करते, एक टर्न में, तो एल बराबर होता टू पाई आर. मैंने इसको एन टर्न्स में किया है, लेट एन टर्न्स में, तो एल बराबर N into two pi R होगा। सोचो, एक वायर होता, उसको मैं सिर्फ उसका एक घेरा बनाता, केवल एक घेरा, बोले तो वन टर्न, तो एल बराबर टू पाई आर. अब हो सकता है ना मैं कम रेडियस के बनाता और ज्यादा घेरे बना देता, रेडियस कम रखता, छोटी रेडियस रखता और घेरे ज्यादा बना देता, तो अब एल बराबर क्या हो जाता, टू पाई आर. तो तब को तो मान लो ये वायर है, इसको मैंने मोड़ दिया सीधा, तो आप बोल दोगे एल बराबर टू पाई आर हो गया आशीष सर, बिल्कुल सही बात। अब मैंने रेडियस छोटी रखी पर मैं ज्यादा टर्न्स मैंने बना दिए, तो एल बराबर N into two pi R. बोलो क्लियर है क्या? बोलो क्लियर है क्या? हाँ, बहुत शानदार। अब मैग्नेटिक फील्ड बताइए, मैग्नेटिक फील्ड होता है एन टर्न्स वाले का, N mu naught I upon two R. ये हमें रटा हुआ है क्या? Biot Savart law, magnetic field at the centre. अब आर की वैल्यू पुट कर दो, आर की वैल्यू बताओ, L upon N into two pi. R की वैल्यू पुट करो, आर की वैल्यू पुट करो, तो बी बराबर क्या आ जाएगा, N mu naught I upon two, R की जगह L upon N two pi, L upon N two pi. अब बताइए, अब म्यू नॉट कांस्टेंट है, आई वही है, टू वही रहेगा, एल उसी वायर को आपने मोड़ा है, टू और पाई वही रहेगा, एन ऊपर चला जाएगा, तो बी प्रोपोर्शनल आएगा एन स्क्वायर के। यही सबसे इंपॉर्टेंट बात है बेटे। हमें लगता है बी प्रोपोर्शनल एन के, पर जब भी ऐसे बेंट वाले सवाल आते हैं, एक लॉन्ग कंडक्टिंग वायर को बेंट कर दिया गया, बेंट कर दिया गया, पहले एन टर्न्स में, फिर फिर बाद में छोटे एन टर्न्स में, तो जो मैग्नेटिक फील्ड होगी इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन में कि एक ही वायर को पहले उसका एक घेरा बनाया, फिर उसके चार घेरे बना दिए, फिर उसके एन घेरे बना दिए, इस तरह के सवालों में सीधा कॉन्सेप्ट लगाना है B is proportional to N square. अगर चमका तो चैट बॉक्स में बताइए कि चमक गया। क्या ये बात क्लियर है? B is proportional to N square, बता दो, कह दो, कह दो, B is proportional to N square. अब बताइए B one by B two, पहले नंबर ऑफ टर्न्स पहले थे एन, बाद में थे छोटा एन। आंसर। बढ़िया सवाल 2023 का लेटेस्ट सवाल, NEET में भी दो से तीन बार आया हुआ है। क्या ये क्रिस्टल क्लियर है? चमक गया, डन है क्या, ओके है क्या? थम्स अप कर दीजिए, दबा दीजिए थम्स अप, कर दीजिए एक बार थम्स अप, कह दो एक बार, सब कह दो। क्लियर है? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए बढ़ूं आगे, बढ़ूं आगे। चलो बहुत शानदार, अच्छा सवाल था। अब देखो वही NEET 2016 में, अब देखो आप, अब ध्यान से, जल्दबाजी नहीं करने की, जल्दबाजी नहीं करना। वही क्वेश्चन NEET 2016, अच्छे से देखो, खुद ट्राई करो, खुद ट्राई करो। अरे प्लानर आ जाएगा, बिल्कुल चिंता नहीं करो, हमें भी उतनी चिंता है, प्लानर आ जाएगा। कल का तो प्लान्ड है, कल मैग्नेट इफेक्ट का सेकंड सेशन होगा, ठीक है। चलो आया आंसर आया, option number two, option number two, option number two, बहुत बढ़िया। अब आपके पास देखो सीधा, अगर आपने इस तरह का सवाल की प्रैक्टिस कर रखी है तो आप कितना जल्दी फ्री हो सकते हो। B is proportional to N square होता है, तो B one by B two बराबर N one square upon N two square. पहले, पहले कितना था, वन टर्न, तो एन वन था आपका वन, और बाद में कितने हो गए एन टर्न्स, तो एन टू हो गया एन। पहले की फील्ड क्या थी, बी, तो बी वन हो गया बी। बात की पूछी है बेटे, हो गया सवाल। अब देखो कुछ भी नहीं करना, अगर आपने एक बार सही कॉन्सेप्ट सीख लिया तो कहीं टेंशन ही नहीं है। बी टू बराबर एन स्क्वायर बी।
N square B. है दमदार सवाल, शानदार क्वेश्चन है। अगर आपने ये वाली प्रोफाइल समझ की एक बार समझ लिया, अच्छे से समझ कर इसको याद किया और इसको ध्यान रखा, तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं कि जब भी किसी वायर को, एक ही वायर को, उसी लंबाई के वायर को, उसी लंबाई के वायर को अगर आप अलग-अलग नंबर ऑफ टर्न्स में कन्वर्ट करते जाओगे तो इस तरह के कॉन्सेप्ट को हमें सोचना चाहिए। चलिए ठीक है, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल श्रेया बिल्कुल। चलिए आगे बढ़े। देखो आप, अब ये हमने बायोसावर्ट लॉ के ऐसे कितने सवाल हम करते थे, पर मैंने एक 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 क्वेश्चन जरूर लिया है ताकि आपको प्रोफाइल समझ में आए कि आपको इसको इग्नोर नहीं करना। आप देखो कितना सरल सवाल 2023 में आया है। मैं आपको यही समझाना चाहता हूं और मैं आपको कॉन्फिडेंस बिल्टअप करना चाहता हूं कि बेटा परेशान होने से कुछ नहीं होना है, कहीं ओवर थिंकिंग की आवश्यकता नहीं है, बस लगे रहिए, फॉर्मूले याद करिए, क्वेश्चन बनाइए, सही फॉर्मूले याद करिए, शॉर्ट नोट्स बनाइए और क्वेश्चन बनाइए। अब ये सवाल हर जगह, इनफैक्ट ये एनसीईआरटी में भी दे रखा है, एनसीईआरटी के सॉल्व एग्जाम्पल में है ये क्वेश्चन। अब आप देखो जेईई मेन 2023 में आया है। अब आपको कितने हमने अच्छी तरीके से समझाया था, बताइए। इस वायर के कारण ये पॉइंट तो वायर के एक्सिस पर है, इसकी फील्ड जीरो, ये पॉइंट वायर की एक्सिस पर है, इसके कारण फील्ड जीरो, सेमी सर्कुलर की फील्ड लिखो और जल्दी से आंसर बताओ, जल्दी से आंसर बताओ, जल्दी से आंसर बताओ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, शुभम कुमार, कृतिका मालव, बहुत सही। ऋषि, ऋषि आंसर दे रहे हैं option number 4। Semi circular coil का फॉर्मूला याद नहीं है बच्चों को, सेमी सर्कुलर कॉइल का फॉर्मूला याद करो, सेमी सर्कुलर कॉइल का फॉर्मूला, बस बिल्कुल सही। सेमी सर्कुलर फॉर्मूला क्या होता है बताइए, म्यू नॉट आई बटे four R. Number of turns तो नहीं है, नंबर ऑफ टर्न्स होंगे तो एन से मल्टीप्लाई कर देंगे, नहीं है, तो म्यू नॉट की वैल्यू फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, करंट कितनी है, करंट कितनी है 3 ampere upon 4 radius pi by ten. Calculation अच्छे से करना है, परेशान नहीं होना है, बिल्कुल खुश होकर। चीजें आपको सब आती हैं, सभी के नोट्स में है, आपने कहीं भी पढ़ाई करी है, किसी भी फेज में पढ़ाई करी है, ये स्टैंडर्ड सवाल हैं। आप देखिए वही क्वेश्चन जेईई मेन में रिपीट हो रहे हैं। क्यों हम करा रहे हैं, इसके पीछे लॉजिक यही है कि कॉन्फिडेंस बढ़े। अब देखिए पाई से पाई कैंसिल, 4 से 4 कैंसिल, ये ऊपर जाएगा 3 इंटू टेन की power minus seven into ten, बोले तो 3 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स।
बोलिए क्लियर है? कल Telegram Channel पर एक मैं इसी से रिलेटेड 25 से 30 क्वेश्चन की प्रैक्टिस क्वेश्चन भी शेयर करूंगा, ठीक है। इसी से आज वाले टॉपिक से रिलेटेड ये वाले क्वेश्चन तो आपने मेरे साथ कर लिए, इसको आप कर लीजिएगा, इसी से रिलेटेड 25 से 30 सवाल और। चलिए बढ़े आगे, आइए साहब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े हैं। देखो फिर से सवाल आया 2023 में। कहने का मतलब ये है कि कुछ भी हमें इग्नोर नहीं करना, कुछ भी चीज हमें छोड़नी नहीं है, पढ़ना सब है, सब पढ़ लेंगे, हो जाएगा। अब आप देखो कितना बढ़िया सवाल है, बताएं इसके कारण, इस वायर के कारण तो कितना हो गया जीरो, ये तो हो गया जीरो, ठीक है। इसके कारण बताइए ये कौन सा वायर है, एक तरफ से इन्फिनाइट है और दूसरे के ठीक सामने है, तो सेमी इन्फिनाइट वाला फॉर्मूला लगाइए, mu naught I upon four pi A, यहां क्रॉस आएगा तो इधर आएगा डॉट। इसमें बताइए कैसी करंट है, कैसी करंट है, anti clockwise, anti clockwise current है तो डॉट आता है, सेमी सर्कुलर है तो mu naught I upon four R, R R आएगा क्योंकि दूरी आ रही है। बताइए क्या बात सही है क्या? आसान सवाल है, जल्दी से बता दीजिए क्या आंसर आएगा। आंसर की भी दे देना सर साथ में, बिल्कुल आंसर की दूंगा, आप बिल्कुल चिंता नहीं करें। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छी बात है। बताइए दोनों डॉट हैं, दोनों डॉट हैं तो क्या हो जाएंगे, ऐड हो जाएंगे, तो नेट मैग्नेटिक फील्ड बता दीजिए क्या हो जाएगी, mu naught I upon four pi R plus mu naught I upon four R. Common ले लीजिए, mu naught I upon two R common ले लें, टू आर इन्होंने कॉमन ले रखा है तो अपन mu naught I upon two R common ले लें, तो यहाँ से म्यू नॉट आ गया, बाहर आई आ गया और टू रह जाएगा अंदर, one upon two pi, mu naught आ गया, आई बाहर आ गया, टू आएगा तो वन अपॉन टू। देखिए कोई ऑप्शन है क्या ऐसा, देखिए कोई ऑप्शन है क्या? ऑप्शन नंबर कौन सा है, थर्ड, ऑप्शन नंबर थर्ड। देखिए कहीं कोई दिक्कत नहीं, अब ऐसे स्टैंडर्ड सवाल हैं, ये आपके मॉड्यूल में भी हैं, क्लास नोट्स में भी हैं, एनसीईआरटी में भी हैं। तो कहने का अर्थ क्या है, कहने का तात्पर्य यह है कि क्रिएटिविटी के नाम पर बहुत कम, पांच, लेस देन पांच क्वेश्चन, दो या तीन प्रश्न ऐसे आते हैं जिसमें आपको सोचना पड़ेगा। 40 तक क्वेश्चन तो ऐसे आएंगे जो आपके करे हुए होंगे, तो कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मस्त बिंदास होकर पढ़ाई करिए, खुश रहकर। ऑप्शन नंबर 3। चलिए तो वापस वो वाला डायग्राम है, सब समझ में आ गया होगा। इसका तो अभी जीरो हो गया, ये लिखा, इसका लिखा, देखो आप ये मैच द कॉलम बना दिया उसी पर, ये आप खुद करना।
उसी पर मैच द कॉलम बना दिया देखिए 2023 में, वही सवाल, चार डायग्राम बने हुए हैं, वही आप देख कर सकते हैं। ठीक है, कर लेंगे इस तरह का होमवर्क दे दूं, बढ़ूं आगे। रेड नॉट विजिबल, रेड से कहां लिखा भाई, रेड वो ऑलरेडी जो डायग्राम में बना हुआ है वो पहले से बना हुआ है, ठीक है ना, उसकी मत चिंता करो। वो जब पीडीएफ आएगा तो उसमें दिख जाएगा, बिल्कुल भी पैनिक ना हो। क्या इस तरह का होमवर्क कर लेंगे? अगर यस है तो यस कर दो कि हाँ सर इस तरह का मैं होमवर्क कर लूंगा। एरो की डायरेक्शन अभी विजिबल नहीं है, पीडीएफ में बढ़िया विजिबल हो जाएगी। प्रकृति, संजय, माही अग्रवाल, आरती, शंकर लाल, कृतिका मालव, सौम्या सिंह, दिनेश कुमार, रोहन सिंह। चलिए बहुत बढ़िया। आइए साहब फिर से देखिए, अब ये भी सवाल बड़े फेमस है, आपको याद है वो ट्रायंगल के सेंटर पे निकालना, स्क्वायर के सेंटर पे निकालना, हेक्सागन के सेंटर पे निकालना, ये भी एक स्टैंडर्ड प्रोफाइल है। तो हर तरह के क्वेश्चंस वही पूछे जाते हैं जो हम इतने समय से पढ़ रहे हैं, इतने समय से हमारे पास क्लास नोट्स में अवेलेबल हैं, ईएलपी में। देखिए फिर से वही सवाल, ट्रायंगल है, इसका एक स्टैंडर्ड आपको याद है फॉर्मूला? अगर वैसे तो एक वायर का निकाल के थ्री टाइम्स कर दीजिए, नहीं तो आपको स्टैंडर्ड फॉर्मूला याद है किसी को? N mu naught I upon pi A tan pi by N sine pi by N. अगर आप ये याद करना चाहो तो इससे आपके सारे ही हो जाएंगे। ट्रायंगल है तो एन की जगह तीन रखो, स्क्वायर है तो एन की जगह चार रखो, हेक्सागन है तो एन की जगह छह रखो। क्या ये फॉर्मूला पता है क्या? मैंने क्लास में लिखवाया था, याद करिए। अगर हाँ है तो यस बताइए, जिनको नहीं पता वो फॉर्मूला याद कर लीजिए। वैसे तो इसका तरीका है, किसी एक वायर का निकाल लीजिए, फाइनाइट वायर का फॉर्मूला लगेगा उसके लिए, और उसको तीन से गुणा कर दीजिए, क्योंकि ट्रायंगल में तीन वायर हैं, तीनों की डायरेक्शन सेम आएगी। और नहीं तो सीधा फॉर्मूला आप याद कर सकते हैं। इससे आपका ट्रायंगल, स्क्वायर, हेक्सागन सब डन डना डन डन हो जाएगा, सब हो जाएंगे इससे। बढ़ूं आगे, चलिए तो बायो सावर्ट लॉ चल रहा है सब। अगला फिर देखिए 2023, क्या बात है, आज तो सारे सवाल आप देखिए 2023, 2022 के लेटेस्ट क्वेश्चन आ रहे हैं। तो इस बार क्या हमारे नए क्वेश्चन तैयार हो रहे हैं, और इनको आप एक बार कल और करिएगा। अभी तो आप मेरे साथ कर रहे हैं, कुछ आपसे हो रहे हैं, कुछ आप सीख रहे हैं, कुछ समझ रहे हैं, कुछ गलतियां हो रही हैं। कल क्या करिएगा, मैं ब्लैंक पीडीएफ भी शेयर करूंगा, आकाश सर को बोल दूंगा, दो पीडीएफ शेयर कर लूंगा, एक ब्लैंक होगी और जिस पे एक पे हैंडआउट जो मार्क एनोटेशन होंगे वो भी होंगे, ठीक है। ब्लैंक पीडीएफ से क्या होगा, आप एक बार खुद ट्राई करिएगा और फिर उसके बाद जो सॉल्यूशन वाली पीडीएफ है जहां गलत होगा वो आप सही देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब शानदार सवाल है, अब फॉर्मूला आना चाहिए, फॉर्मूला आना चाहिए, फॉर्मूला आना चाहिए। सब डन डना डन डन है। अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब देखिए, आपको याद होना चाहिए सर्कुलर कॉइल के सेंटर पर कितना mu naught I upon two R axis का और सेंटर का रिलेशन हम क्लास में लिखाते हैं, बी एक्सिस बराबर B centre one plus x square by R square की पावर थ्री बाई टू। याद करो एक्सिस का फॉर्मूला, एक्सिस का फॉर्मूला और एक्सिस और सेंटर का जब रेशियो लेते हैं तो ये वाला फॉर्मेट याद है किसी को? अब वो क्या कह रहा है, कहां बताओ, रेडियस भी आर है और दूरी भी आर है, मतलब डायग्राम बनाऊं, ये कॉइल, कॉइल की रेडियस आर, एक्सिस पे कोई पॉइंट है जो कि एक्स दूरी पर होता है वो भी आर। बताइए क्या ये बात क्लियर है क्या? रेडियस भी आर है और एक्सिस जो दूरी है वो भी आर है। एक आशुतोष ने तो फॉर्मूला भी लिख दिया, अरे वाह जबरदस्त आशुतोष, यही फॉर्मूला होता है mu naught N I R square upon twice of R square plus x square three by two. जबरदस्त। एक्सप्रेशन को चैट बॉक्स में लिखना बहुत बड़ी बात है, शानदार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए साहब चलिए, तो बताइए अब x की जगह क्या रख दें, r रख दें, तो ये हो जाएगा b सेंटर, तो वन प्लस दोनों ही r हैं, आर स्क्वायर बटे आर स्क्वायर की पावर थ्री बाई टू, तो b centre upon one plus one की पावर थ्री बाई टू, तो b centre one plus one बोले तो टू, टू की पावर थ्री बाई टू बोले तो बी सेंटर जनाब टू की पावर थ्री बाई टू जनाब two root two B axis. अरे टू की पावर थ्री बाई टू क्या भैया, टू की power three by two, two की पावर वन और टू की power one by two, two root two. क्या भैया टू की power three by two, two root two. अब क्या पूछा है, आ, ऊपर कौन है वो ध्यान रखना, ऊपर कौन है, आ, ratio of magnetic field at centre, centre तो B centre upon B axis, two root two यहां चला जाएगा। बोलो ठीक है, सेशन ठीक लग रहा है आप सभी को? एक बार मुझे बता दीजिए, सेशन ठीक लग रहा है, समझ में आ रही हैं बातें, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हैं, नए नए क्वेश्चन हम कर रहे हैं, कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं, बिल्कुल बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर थ्री, ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। चलिए साहब आगे चलें। सत्ताईस सवाल कर लिए, वाह भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए सत्ताईस सवाल करने के बाद बायो सावर्ट लॉ के बाद अब आ गया है Ampere's law. Ampere's law sir और कोई ऑप्शन नहीं है। अच्छा हाँ ठीक है, two root two two one ठीक है। हाँ अगर भाई ऑप्शन हो जाता, अगर एक होता one is to two root two और एक है two root two two one, तब तो हमें चेक करना पड़ता है ना कि B axis upon B centre पूछा है या B centre upon B axis पूछा है। तो काम तो हमें अच्छे से ही करना पड़ेगा। वो ठीक है, ऑप्शन वही था एक, तो आपने उसको टिक कर दिया, ठीक है, ठीक है। चलिए बढ़े आगे, बहुत बढ़िया, मजा आ गया, मजा आ गया, बिल्कुल मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है, बढ़िया, हाँ बहुत अच्छा लग रहा है, ठीक है। चलो अब ये कुछ फॉर्मूले हैं जो आपको याद होने चाहिए। एक तो एम्पियर्स लॉ का स्टेटमेंट और एक्सप्रेशन याद होना चाहिए, वो बहुत जरूरी है। स्टेटमेंट आ जाए, ऑप्शन में ऐसा लिखा हुआ है तो आपको ये आना चाहिए, पहले इसको पढ़ना आना चाहिए। इंटीग्रेशन, देखिए डीएल है, इसे बोलते हैं लाइन इंटीग्रेशन। क्या बोलते हैं? Line integration. ये गोला क्या बता रहा है? क्लोज लूप, क्लोज लूप। तो लाइन इंटीग्रल, लाइन इंटीग्रल किसका? मैग्नेटिक फील्ड का। वो किसके बराबर होता है? प्रोडक्ट। किस किस का product? Mu naught into sigma I. Sigma I का मतलब क्या होता है? जो करंट एनक्लोज्ड है, जो करंट उस लूप के अंदर है। तो आपको सोलेनॉइड याद है, अच्छी बात है। टॉरोइड याद है, अच्छी बात है। Cylinder, solid cylinder, hollow cylinder, उसके फॉर्मूले याद होने चाहिए, उस पर सीधा क्वेश्चन आता है। पर मान लो उसने इसका एम्पियर्स लॉ का ही एक्सप्रेशन पूछ लिया और मान लो उसने स्टेटमेंट में पूछ लिया, तो अभी आपको बोलना आना चाहिए कि according to Ampere's law the line integral of magnetic field over a close loop is equal to the product of mu naught into summation of current. बोलिए बात क्लियर है? फिर सोलेनॉइड का आपको याद है सभी को, जो इनफाइनाइट सोलेनॉइड होता है। सोलेनॉइड की मैग्नेटिक फील्ड पूछी गई है अभी 2021 या 22 में ही, सीधा यही पूछ लिया भाई, सोलेनॉइड की magnetic field mu naught N I, ये तो सेंटर पे होती है, किनारे पे पूछते हैं तो आधी हो जाती है। बी किनारे पर जो आती है वो सेंटर की आधी आती है, सही है। तो फॉर्मूला बेस वाला अगर आप 2020-2021 का क्वेश्चन देखेंगे NEET में, उसने सोलेनॉइड की मैग्नेटिक फील्ड पूछ लिया, उसने एनसीईआरटी से लिया है। एनसीईआरटी में भी दो क्वेश्चन में पीछे अनसॉल्ड और सॉल्ड में उसने सोलेनॉइड की ही मैग्नेटिक फील्ड पूछी है। और मैग्नेटिक फील्ड की आपको यूनिट पता होनी चाहिए, टेस्ला होती है। बोलिए क्लियर है क्या? क्लियर है?
चलिए बढ़े आगे बढ़े, बहुत शानदार, बहुत शानदार। तो ये सोलेनॉइड हो गया। इसी तरह से ये आपका हॉलो सिलेंडर है। सारे कॉन्सेप्ट हम क्लास में बता चुके हैं, वो आपको याद होने चाहिए। मैं एक बार क्विक रिवाइज करा सकता हूँ। हॉलो पाइप है, हॉलो, तो सारी करंट तो सरफेस पर ही है। तो अगर आप यहाँ अंदर कोई लूप लेंगे तो आप खुद सोचिए, अगर आपने यहाँ अंदर कोई लूप लिया तो इस लूप के अंदर तो एनक्लोज करंट क्या होगी, जीरो होगी, क्योंकि हॉलो है, खोखला है। सारी जो करंट है वो तो सरफेस, सरफेस पर ही है ना, तो इनसाइड तो मैग्नेटिक फील्ड क्या है, जीरो है। इनसाइड मैग्नेटिक फील्ड जीरो है, तो आपको याद होना चाहिए हॉलो पाइप का इनसाइड जीरो है, आउटसाइड, आउटसाइड वो करंट कैरिंग वायर की तरह काम करता है, mu naught I upon mu naught I upon two pi R. सही है, क्लियर है। सॉलिड सिलेंडर, सॉलिड सिलेंडर भाई साहब इंपॉर्टेंट है, सॉलिड सिलेंडर आना चाहिए, फॉर्मूले इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए मैंने इनको रिवीजन क्लास में इंक्लूड किए हैं। इनके बच्चों ग्राफ इंपॉर्टेंट हैं, सीधे ग्राफ पूछ ले जाते हैं। रिवीजन क्लास में यही मतलब है ताकि हम बता सकें किन किन चीजों पे आपको ध्यान देना चाहिए। अब एम्पियर्स लॉ जब आप पढ़ेंगे तो आपको पता है यार मुझे सोलेनॉइड याद होना चाहिए, टॉरॉइड याद होना चाहिए, सॉलिड सिलेंडर, हॉलो सिलेंडर याद होना चाहिए। अब आप देखिए मजे की बात है, हेडिंग आप देखिए कंडक्टर है। होता क्या है, वो कह देता है एक वायर है जिसकी रेडियस है। भाई साहब वायर है जिसकी रेडियस है, वायर है जिसकी रेडियस है, इसका मतलब वो हो गया सॉलिड सिलेंडर। एक वायर है जिसकी रेडियस है, तो कभी कभार वो देता वायर है और वो बोल देता है रेडियस है। अब बच्चा परेशान होता है यार वायर है रेडियस है ये कौन सा है? अरे भाई वो सॉलिड सिलेंडर है। याद करिए कोई भी आप वायर को देख लीजिए, किसी वायर को देखेंगे तो उसका क्रॉस सेक्शनल कैसा है, सर्कुलर है, रेडियस है। तो सीधा सीधा आपको क्या याद होना चाहिए कि हाँ सर इसका सॉलिड सिलेंडर का मुझे फॉर्मूला याद होना चाहिए। इसमें इनसाइड जीरो नहीं होता, इसका ग्राफ भी इंपॉर्टेंट है, दो बार इस पर फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन NEET में पूछा जा चुका है, तो आपको इनसाइड का फॉर्मूला याद होना चाहिए। जल्दी से देख के बताइए इनसाइड, इनसाइड कैसे वेरी करेगा, इनसाइड कैसे वेरी करेगा, इनसाइड कैसे वेरी करेगा। इनसाइड वेरी करता है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू छोटा आर, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू छोटा आर। ये ध्यान रखिएगा। डेरिवेशन वगैरह हम क्लास में जब पढ़ाते हैं तब पूरा कराते ही हैं, अभी मैं डेरिवेशन पे नहीं जा रहा और समय भी नहीं है, हमें याद होना चाहिए। और आउटसाइड, आउटसाइड तो वो एक इन्फानाइट करंट कैरिंग वायर की तरह काम करता है, वो आपको पता ही है, mu naught I upon two pi R. अब इस फॉर्मूले को आप कई जगह लगा सकते हैं। अगर केवल एक वायर कह दिया जाए तब भी आपको mu naught I upon two pi लगाना है आउटसाइड पॉइंट्स के लिए। सॉलिड सिलेंडर कहा जाए तो अभी आपको यही फॉर्मूला लगाना है। हॉलो सिलेंडर कहा जाए और पॉइंट आउटसाइड हो और जो छोटा आर है वो भी याद रखिए, वो कहां से दूरी है, एक्सिस से। कहां से दूरी है, एक्सिस से, यहां से दूरी है, ठीक है। तो आउटसाइड कैसा है वो, इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ग्राफ इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। ये सॉलिड सिलेंडर का है। अगर आपको हॉलो सिलेंडर का कहा जाएगा तो बच्चों हॉलो सिलेंडर के लिए अंदर जीरो होगा, हॉलो सिलेंडर के लिए अंदर जीरो होगा। बोलिए क्लियर है क्या? बढ़े आगे, बढ़े आगे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ, इनसाइड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, आउटसाइड इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा, बिल्कुल सही, शानदार, बेहतरीन, जबरदस्त। चलिए साहब, चलिए 2023 का फिर से क्वेश्चन आ गया है, करिए। बिल्कुल हमने आज काफी सारे सेक्शन कवर कर लिए। पता है क्या क्या कवर कर लिया हमने? F बराबर Q V B sine theta cover कर लिया, force on a charge particle, इस पर 8 से 10 सवाल कर लिए। फिर हमने वायर पे फोर्स कवर किया, F बराबर bill sine theta. Incline plane का सवाल बहुत अच्छा था जो NEET में भी आया हुआ है, जेईई मेन में भी आया। फिर हमने दो पैरेलल के बीच में पढ़ा, mu naught I one I two upon two pi D, इस पर काफी सवाल करे। फिर हमने पढ़ा लूप अगर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में है, लूप अब यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में है तो उस पर नेट फोर्स कितना होता है, जीरो। फिर हमने एक नॉन यूनिफॉर्म फील्ड वाला भी किया कि ये करंट है और ये वायर लूप है, अब इस पर फोर्स जीरो नहीं होगा। क्यों जीरो नहीं होगा? यहाँ फील्ड अलग है, यहाँ फील्ड अलग है, अब यूनिफॉर्म फील्ड नहीं है, ये वाली बात करी। फिर हमने बायोसावर्ट लॉ, बायोसावर्ट लॉ में कॉइल का, एक्सिस का वो बात सीखी। एम्पियर्स लॉ भी हमने पढ़ा, सोलेनॉइड, टोरोइड, सिलेंडर, इसकी बात करी। तो काफी सारा, काफी सारा सेक्शन हमने कवर कर लिया है। देखिए आप, बहुत सारी बातें हमने कवर कर ली है ना। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। जेईई मेन 2023 का क्वेश्चन करिए फटाफट से, देखिए जेईई मेन 2023 का सेकंड ऑप्शन, अस्तित्व कह रहे हैं सेकंड ऑप्शन, अस्तित्व कह रहे हैं सेकंड ऑप्शन, ठीक है, ठीक है, सेकंड ऑप्शन। चलिए देख लेते हैं। सीधा इनसाइड द सोलेनॉइड पूछा है, सीधा mu naught N I, unit भी चेक कर लें, टेस्ला है, मैग्नेटिक फील्ड ही पूछी है, magnetic field mu naught four pi into ten की पावर माइनस सेवन एन। बच्चों एन क्या होता है वो देख लो, number of turns per unit length, number of turns per unit length दे रखा है क्या? अच्छा 70 टर्न्स पर सेंटीमीटर। अब इसमें यूनिट में भी पंगे हो जाते हैं, 70 टर्न्स पर सेंटीमीटर हैं, पर सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर में 70 टर्न्स हैं, तो एक मीटर में कितने होंगे जरा खुद सोचो, 70 इंटू टेन की पावर टू, एक सेंटीमीटर में 70 हैं, ऐसे सोच लो, तो 100 सेंटीमीटर बोले तो एक मीटर में ज्यादा ही होंगे ना, ऐसे सोच सकते हो। दूसरा तरीका, सेंटीमीटर को मीटर में बदल लो, यहां पर नीचे टेन की माइनस टू, ऊपर जाएगा तो प्लस टू हो जाएगा, जैसा आप कहें। यूनिट की वजह से यूनिट कन्वर्जन में दिक्कत आती है, कभी कभार वो ऐसा गड़बड़ हो जाता है, आप मैग्नेटिक फील्ड निकाल लेते हो पर उसने मैग्नेटिक फील्ड पूछी नहीं होती, उसने कुछ उसका नाम ही बदला हुआ है, अभी आप देखिएगा वो कुछ अलग नाम दे देगा, उसकी यूनिट से आपको चेक करना पड़ेगा कि यूनिट अगर टेस्ला है इसका मतलब बी है। अब एन, अब ये बात समझ में आ गई, सेंटीमीटर से मीटर में बदलने वाली बात समझ में आ गई। बस 70 इंटू टेन की पावर टू, और करंट कितनी है, दो एम्पियर, करंट दो है। बताइए कितना आ रहा है, कितना आ रहा है बताइए एग्जैक्ट। सॉल्व किया किसी ने? सॉल्व किया? ऑप्शन नंबर टू कह रहे हैं, option number two, option number two, कुछ लोग कह रहे हैं थ्री, इसका मतलब मुझे करना ही पड़ेगा, इसका मतलब मुझे करना ही पड़ेगा। बच्चे हमारे दो ऑप्शन में कंफ्यूज हो रहे हैं, चलो कर लेता हूं भाई। तो सात दुना चौदह और चार, तो ये कितना हो जाएगा, छप्पन पाई, ठीक है, दो और एक तीन, तीन जाएगा तो माइनस का चार, छप्पन पाई इंटू टेन की पावर माइनस फोर टेस्ला, छप्पन पाई। आप पाई भी सॉल्व कर लें तो छप्पन इंटू थ्री पॉइंट वन फोर, ठीक है। बोलिए क्या आ रहा है? अगर ये होता साठ तो साठ का तीन हो जाता वन एट्टी, पर साठ नहीं है, थोड़ा सा कम है, सेकंड आना चाहिए। देखिए भाई सेकंड आना चाहिए। ऑप्शन नंबर टू, खबरदार जानदार, ध्यान दें जनाब, ऑप्शन नंबर टू सही है, छप्पन पाई इंटू टेन के माइनस फोर सही है, शानदार। जेईई मेन 2023, आप देखिए मतलब कहीं कोई दिक्कत नहीं है दूर दूर तक। शानदार मैग्नेटिक इफेक्ट तैयार करिए, दो से तीन प्रश्न मिलेंगे, तीन प्रश्न आए हैं इस साल, दो से तीन प्रश्न, दो दिन तीन दिन और मेहनत कर लीजिए और पूरा मैग्नेटिक इफेक्ट बढ़िया तैयार कर लीजिए, ठीक है।
चलो ऑप्शन नंबर टू। अगला सवाल फिर से देखिए, पर इसमें ध्यान दीजिएगा, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को इंक्लूड किया है। इसमें कुछ खास बातें हैं, वो ध्यान दीजिएगा। क्लियर है? बिल्कुल, ये आज का हम लास्ट क्वेश्चन रखेंगे। ये हमारा एम्पियर्स लॉ पूरा हो जाएगा, एम्पियर्स लॉ पूरा हो जाएगा। एम्पियर्स लॉ पे आप क्वेश्चन की प्रैक्टिस करिए। मैं एक्स्ट्रा 30 से 40 क्वेश्चन और 50 क्वेश्चन आपको दे दूंगा, जिस पर आपको फाइनल प्रैक्टिस करनी है। अब इसमें क्या होगा, अब इसमें क्या होगा वो इंपॉर्टेंट है बेटे। एम्पियर पर मिनट पर मीटर यूनिट है। याद है किसकी यूनिट होती है? याद है किसी को? बताइए चैट बॉक्स पर। अगर ये मैग्नेटिक फील्ड होता तो टेस्ला होता, मैग्नेटिक फील्ड होता तो टेस्ला होता। कोई बताएगा चैट बॉक्स पर ये क्या है? अगर मैग्नेटिक फील्ड होता तो क्या होता, बताइए क्या होता? मैग्नेटिक फील्ड है तो टेस्ला है। पता है ये क्या है? ये है एच। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। मैग्नेटिक इंटेंसिटी, जब हम कल पढ़ेंगे, आपने पढ़ा हो बी और एच के बीच में रिलेशन, किसी को याद है? बी बराबर क्या होता है? म्यू नॉट एच। तो mu naught N I, mu naught H, तो एच आएगा एन आई। आप इसकी यूनिट भी देख सकते हैं, क्या आएगी? Number of turns per unit length है, ये करंट है, करंट की एम्पर, एम्पियर और लंबाई की मीटर, एम्पियर पर मीटर आएगी। तो H बराबर एन आई ये लगाना है, H बराबर एन आई ये लगाना है, इसलिए ये सवाल दमदार है। बच्चे इसमें गलती कर देते हैं, इसमें H लगाना पड़ेगा, H बराबर एन आई। और H की जो यूनिट होती है इसे मैग्नेटाइजिंग फील्ड भी कहा जाता है, मैग्नेटिक इंटेंसिटी भी कहा जाता है। इसकी जो यूनिट होती है वो होती है बच्चे एम्पियर पर मीटर, एम्पियर पर मीटर। बोलिए तो एन कितना है? N number of turns per unit length, number of turns कितनी है? 1200। कितनी लंबाई में है? Bound in a single layer on a glass tube of 2 metre long, 2 metre long, 0.2 metre diameter, diameter का कोई यूज नहीं है, कोई यूज नहीं है, तो एन आपका आ जाएगा 600, एन आपका आ गया 600, तो एन आ गया 600। करंट बता दीजिए बेटे, करंट बता दीजिए बेटे 2, तो ये आ जाएगा आपका 1200। 1200 का मतलब हो गया 1.2 इंटू टेन की पावर थ्री। बताइए क्या यही आंसर आ रहा है? क्या क्या यही आंसर आ रहा है? बोलिए, क्लियर है? Done done done. ए सिंह क्या बात समझ में आ गई? ए सिंह क्या बात समझ में आ गई? बहुत शानदार, बहुत शानदार। ठीक है, तो आज का लेक्चर में क्या-क्या पढ़ाया वो मैंने आपको क्विक रिवाइज कर ही दिया है। आप इसको तैयार करिए। लगभग हमने ढाई घंटा पढ़ा और ढाई घंटे में लगभग हमने 29 से 30 सवाल कर लिए। इस बात का हमने विशेष ध्यान रखा कि हम आपके सामने नए-नए क्वेश्चन लेकर आए, हमने उससे रिलेटेड जो जो कॉन्सेप्ट हैं वो भी आपके रिवाइज करे, उनको हमने रिफ्रेश किया ताकि आप उसको अच्छे तरीके से कर सकें। तो आपके दो काम हैं, पहला तो आप कल इन 30 सवाल को आधे घंटे में मैक्सिमम 45 मिनट्स में वापस से करिएगा ताकि आपको इनको अच्छे से समझ में आ जाए। और फिर मैं कुछ नए क्वेश्चन भी आपके साथ शेयर करूंगा, उनको आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा विथ आंसर की और विथ सॉल्यूशन शेयर करूंगा ताकि आप उनके सॉल्यूशन से समझ सकें। सॉल्यूशन सबसे एंड में होंगे, आंसर की भी सबसे एंड में होगी। चलिए ठीक है, wish you all the best. खूब अच्छे से पढ़ते रहिए, खूब मेहनत करिए। आगे मिलेंगे, कल फिर मिलेंगे। कल रहेगा सेशन नंबर 2 जिसमें मैं आपको मैग्नेटिक मोमेंट सिखाऊंगा, बार मैग्नेट का, करंट कैरिंग कॉइल का, टॉर्क सिखाऊंगा, उस तरह की बातें करेंगे, अर्थ मैग्नेटिक फील्ड की बात करेंगे। ठीक है।